नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग बात कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस, यानी कि हम लोग पॉलिटी सब्जेक्ट के ऊपर बात कर रहे हैं। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो प्रेसिडेंट है, यानी कि आज का हमारा टॉपिक क्या है, राष्ट्रपति है। एक बात ध्यान में रखिएगा कि अगर मैं कुछ चीज़ों को आपको थोड़ा सा बता दूं तो हम लोगों ने किन किन चीज़ों के ऊपर में चर्चा कर लिया है, मैं एकदम बिल्कुल मोटे तौर पे बताता हूं। तो सबसे पहले हमने संविधान के निर्माण के ऊपर बात कर लिया है, मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। आप लोग इस वीडियो को जा कर के देख सकते हैं, मेकिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एक। उसके बाद हम लोगों ने किसके बारे में बात कर लिया है, पार्ट वन। पार्ट वन का मतलब ये होता है कि नए राज्यों का गठन है ना, नए राज्यों का समावेश, राज्यों के पुनर्गठन, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोगों ने चर्चा कर लिया है कि किस तरह की किस राज्य को बनाया गया। उसके बाद पार्ट टू के बारे में हम लोगों ने बात किया। पार्ट टू में आप देखते हैं कि हम लोगों ने क्या बात कर लिया है कि नागरिकता के बारे में बात कर लिया है और उससे जुड़ी हुई कुछ कुछ चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात किया। उसके बाद पार्ट थ्री के बारे में हम लोगों ने बात किया, जो फंडामेंटल राइट्स हैं हमारा, उसके बारे में हमने अच्छे तरीके से चर्चा किया है। फंडामेंटल राइट्स में हमने रीट्स के बारे में बात किया है। उसके बाद पार्ट फोर के बारे में बात किया है। पार्ट का फोर क्या है हम लोग का, डीपीएसपी है, यानी कि directive principle of state policy है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, तो उसके बारे में हम लोगों ने बात किया। फिर पार्ट फोर ए के बारे में हम लोगों ने बात किया। ये क्या है, हमारा फंडामेंटल ड्यूटीज है। हमने आपको बताया था कि 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है और जो 11 फंडामेंटल ड्यूटीज है वो छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया। वैसे फंडामेंटल ड्यूटीज इटसेल्फ ऐड है बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। तो ये सारे चीजें हम लोगों ने आपके साथ चर्चा कर लिया है, ठीक है। और आज हम लोग बात करने वाले हैं, जो आज का हमारा टॉपिक है वो है पार्ट फाइव। आज का हमारा टॉपिक भाग पांच है और इसके अंतर्गत हम लोग राष्ट्रपति के बारे में बात करेंगे, इसके अंतर्गत हम लोग उपराष्ट्रपति के बारे में बात कर लेंगे, उसके बाद राज्यसभा लोकसभा के बारे में बात कर लेंगे, जुडिशियरी के बारे में बात कर लेंगे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात कर लेंगे। तो ये सारी चीजें जो है ना पार्ट फाइव के अंतर्गत ही आता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो पार्ट फाइव से हम लोग आज का क्लास को शुरू करने वाले हैं। यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखिएगा, जब आप क्लास को ध्यान में रख रहे हैं तो जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ वो SSC के जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं, चाहे वो सीजीएल हो, चाहे वो CHSL हो, या फिर SSC के जीडी का एग्जामिनेशन है, या किसी भी एग्जामिनेशन में आप तैयारी करते हैं, उसके लिए ये काम का है। साथ ही साथ आप रेलवे के लिए, अगर आप स्टेट के लिए यानी कि स्टेट लेवल कोई भी एग्जामिनेशन हो, किसी भी लेवल के स्टाफ स्टेट का एग्जामिनेशन हो, उसके लिए भी उतना ही रेलिवेंट है। तो हम जो भी पढ़ा रहे हैं एक टॉपिक के रूप में पढ़ा रहे हैं, आप इसे अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, एग्जाम में जाइए और परफॉर्म करके आइए। अगर यहाँ से क्वेश्चन आया, मतलब मेरा कहने का है, जैसा कि मैं पहले भी पीछे वीडियो में बताया हूँ कि अगर प्रेसिडेंट से क्वेश्चन आया तो छूटना नहीं चाहिए, अगर फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन आया तो वो छूटना नहीं चाहिए, चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठ रहे हो। अगर छूट रहा है तो फिर आप हमें कमेंट कीजिए कि सर ये छूट रहा है, तो हम उसको उस तरीके से आपका कमेंट को देखेंगे कि कहाँ छूट रहा है, या मेरे पढ़ाने में छूट रहा है या फिर आपके पढ़ने में छूट रहा है, यानी कि जो इन्फॉर्मेशन कैरी करके एग्जाम तक जाना होता है उसको हम पढ़ना कहते हैं, ठीक है। देखिए एक बात आप समझिएगा, मैं क्लास को थोड़ा सा शुरू करता हूँ, लेकिन एक चीज़ को मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ कि पढ़ना जो होता है ना, इसका मतलब ये नहीं होता कि दिन रात आप 24 घंटा 18 घंटा पता नहीं कितने घंटा लोग पढ़ते हैं, ये सब गलत चीज़ है, ये सब कुछ नहीं होता है। आप छः से सात सात घंटा अगर आप ईमानदारी से पढ़ते हैं, मतलब सात घंटा ईमानदारी से, लेकिन ईमानदारी से पढ़ते हैं तो फिर आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए तैयार हो जाते हैं। इस बात को मैं बिल्कुल ही बेहतर तरीके से आपको बता सकता हूँ, इसमें कहीं कोई मेरे मन में मिलावट नहीं है कि हम सात को दस कर दें, दस करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सात का सात, ठीक है। बाकी चौबीस घंटे में सात घंटा पढ़ाई का और बाकी जो घंटा बचा उसको आप सोने में, घूमने में, बात करने में, पेरेंट्स के साथ या फिर जो अपने बिलोंगिंग्स हैं उनके साथ थोड़ा सा समय बिता सकते हैं, इन सारे चीज़ों में, क्योंकि जब तक आपका ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं होगा आपका दिमाग भी फोकस्ड नहीं होगा। चलिए ठीक है, तो हम लोग बात कर रहे थे पार्ट फाइव के बारे में। थोड़ा सा मैं आपको बताऊं, ये पार्ट फाइव है, भाग पाँच है, और यहाँ पे हम लोग इसको मैं काटता हूँ आर्टिकल 52 से 78 को, ठीक है, ये काम का नहीं है। बस मैं यूनियन पार्ट फाइव के अंतर्गत क्या आता है, यूनियन। हालांकि भाग को लेकर के मैंने पहले ही क्लास बता दिया है कि भाग एक दो तीन, यानी कि जो हमारे पास जितने भाग है सबके बारे में बात किया था, जिसमें क्या इंपॉर्टेंट है वही बात बताया था। यहाँ पे हम आपको एक बात बता दें कि जो भाग पाँच है यानी कि पार्ट फाइव है, वो सबसे बड़ा भाग है, यानी कि सबसे बड़ा भाग है, बिगेस्ट पार्ट है इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो मैं इसको लिख देता हूँ, और यहाँ से एग्जाम का क्वेश्चन मैं एक दो बार सॉल्व किया हूँ, ठीक है, तो इसलिए मैं इसलिए मैं इस चीज को लिख रहा हूँ। इस बात को ध्यान में रखिएगा कि भारतीय संविधान का सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है, सबसे बड़ा भाग कौन सा है, जो ए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक से लेकर बाईस तक जो करते हैं वो, तो उसमें आपका पार्ट फाइव है, जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स हमको क्लियर करने होते हैं। राष्ट्रपति होते हैं, उपराष्ट्रपति होते हैं, बहुत सारे हैं, मैं गिनती कराना शुरू कर दूँ तो उसी में बहुत सारा समय चला जाएगा। तो मैं आपको पढ़ाना शुरू करता हूँ, ठीक है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, तो हम लोग किससे शुरू करेंगे, राष्ट्रपति से। तो राष्ट्रपति से शुरू करेंगे। राष्ट्रपति से शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा बात आपको बता दूं, एग्जाम का क्वेश्चन है, एग्जाम के क्वेश्चन से ही अब हम बात करेंगे। जो भी पीछे की बातें करनी थी हम लोगों ने कर लिया है, अब एग्जाम के क्वेश्चन देखिए। पार्लियामेंट पार्लियामेंट यानी कि संसद। हिंदी वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, हिंदी इंग्लिश सब में लिखा हुआ मिल जाएगा आपको, नोट्स भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, जो पीडीएफ है वो। मैं बोलता हिंदी में हूँ, लिखा अगर इंग्लिश में हूँ तो मैं इंग्लिश में हिंदी में लिख भी सकता हूँ, इसमें कहीं कोई बात नहीं है, इसलिए आप लोग परेशान नहीं होंगे, आपका कमेंट हिंदी इंग्लिश को लेकर के आते रहता है। चलिए, पार्लियामेंट जो होता है ना वो कॉन्सिस्ट ऑफ, मतलब किस किस चीजों से मिलके बना होता है। तो देखो पार्लियामेंट बना होता है नॉर्मली तरीके से हम जानते हैं कि राज्यसभा, राज्यसभा, ठीक है, राज्यसभा, हिंदी इंग्लिश दोनों में राज्यसभा ही बोला जाता है। लोकसभा, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लोकसभा ही बोला जाता है। तो राज्यसभा लोकसभा ये दो चीजें हम जानते हैं कि अरे संसद में राज्यसभा लोकसभा होता है, लेकिन बिना प्रेसिडेंट के, हालाँकि प्रेसिडेंट को मुझे ऊपर रखना चाहिए लेकिन कोई बात नहीं, बिना प्रेसिडेंट के पार्लियामेंट का कंसिस्ट नहीं हो सकता है। पार्लियामेंट जब भी होगा तो राज्यसभा लोकसभा और प्रेसिडेंट के मिला करके होगा। ठीक उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव की अगर हम बात करें, यानी कि हम बात करें स्टेट लेजिस्लेटिव यानी विधानसभा का, तो विधानसभा जो होता है ना, मैं यहाँ पे विधानसभा लिख दूँ, विधानसभा, ठीक है, विधानसभा लिख दूँ तो यहाँ पे एक चीज देखिएगा कि विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल, ठीक है, इन तीनों को मिलाकर के क्या बनता है, विधान मंडल। इन तीनों को मिलाकर के बनता है विधानमंडल। तो ये तो हो गया राज्य का, ठीक है, ये तो हो गया राज्य का, लेकिन ये हो गया किसका, केंद्र का, यानी कि हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो parliament consist of Rajya Sabha, Lok Sabha and president. Rajya Sabha, Lok Sabha और राष्ट्रपति से मिलकर के पार्लियामेंट कंसिस्ट होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पता नहीं कितने बार पूछा है, इस वजह से मुझे ये बताना पड़ा। और जहाँ तक राज्यों की बात है तो आप जैसा कि जानते हैं कि सारे राज्यों में, सारे राज्यों में विधान परिषद नहीं होता है। तो जिस राज्य में विधान परिषद नहीं होगा उस राज्य में विधानसभा और राज्यपाल मिलकर के बनाएगा, बात खत्म। जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ, छत्तीसगढ़ में विधान परिषद नहीं है, तो अगर छत्तीसगढ़ में विधान परिषद नहीं है तो विधानसभा और राज्यपाल ये दोनों मिलाकर के विधानमंडल का निर्माण कराएँगे। और अगर यहाँ पे महाराष्ट्र में विधान परिषद है तो वहां पे विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल ये तीनों मिलाकर के विधानमंडल का निर्माण करवाएँगे। मेरी बात समझ में आ रहा होगा ना, ठीक है। तो इसी तरीके से ये, तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आए हैं, बड़ा सिंपल होता है, गलत अगर हो जाएगा तो घर पे आकर के आप पछताएँगे कि ये गलती तो नहीं होना चाहिए था। अब बात करते हैं राज्यसभा लोकसभा में राष्ट्रपति का। तो राष्ट्रपति से हम अपने पार्लियामेंट की शुरुआत करते हैं, राष्ट्रपति के बारे में हम लोग बात करते हैं।
ये राष्ट्रपति है, आप देख रहे हैं, और इनके बारे में कुछ आर्टिकल्स लिखे हुए हैं। एग्जाम में कभी-कभी राष्ट्रपति के आर्टिकल से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो उसको एक बार देख लीजिएगा। आर्टिकल 52 क्या कहता है? आर्टिकल 52 कहता है कि भारत के राष्ट्रपति हैं, भारत के राष्ट्रपति होंगे, एक राष्ट्रपति होंगे भारत में, आर्टिकल 52 कहते हैं। और वो राष्ट्रपति क्या होगा? संघ के कार्यपालिका शक्ति का प्रधान होगा, और वो होता है 53, और ये बनता है एग्जाम का क्वेश्चन। यानी कि आर्टिकल 53 क्या कहता है कि भारत के राष्ट्रपति संघ के कार्यपालिका का प्रधान होता है, संघ कार्यपालिका का प्रधान होता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है कि कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है, तो राष्ट्रपति होता है। प्लीज आप लोग इसे गलत करके नहीं आएंगे किसी भी हालत में, ठीक है। और ये आर्टिकल 53 का मैटर है। 52 कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। 54 कहता है कि राष्ट्रपति का इलेक्शन। अब राष्ट्रपति का इलेक्शन कैसा होता है, देखो जो भी बातें मैं बता रहा हूं ना, हर चीज आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। इनफैक्ट जो नोट्स हमने बनाया है, जो पॉइंट, उसको हम आपको एक्सप्लेन भी करते हुए चलेंगे, ठीक है, अभी आगे लिखे हुए। लेकिन कुछ कुछ बातें मैं आपको रेफरेंस में इसलिए बताते चलता हूं ताकि ताकि आपको ये ना लगे कि ये आर्टिकल बता करके छोड़ दिया, ऐसा आपके मन में भाव ना आए, भाव को संतुलित रखे। इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का चुनाव। राष्ट्रपति का चुनाव का मतलब क्या होता है कि इनके चुनाव में कौन भाग लेता है, इनके चुनाव की प्रणाली क्या है, ठीक है। उसके बाद आगे है कि राष्ट्रपति के चुनाव का रीति क्या है, प्रोसेस क्या है। जो प्रणाली की बात की वो 54 की बात होती है, यानी कि अब सॉरी 55 की बात होती है। आर्टिकल 55 रीति की बात करता है, यानी कि मैनर की बात करता है। और ये इलेक्शन के आ, क्या आधार है, किस तरीके से इलेक्शन होगा राष्ट्रपति का, उसके बारे में बात करते हैं कि कौन कौन भाग लेगा। फिफ्टी फोर फिफ्टी सिक्स राष्ट्रपति के टर्म की बात करता है कि कितने साल के लिए भारत राष्ट्रपति होंगे। तो आप जानते हैं कि पांच सालों के लिए हमारे देश में राष्ट्रपति बनते हैं, और उससे अलग और भी बातें हैं जो अभी हम तुरंत आपको बताएंगे। जैसे कि राजेंद्र प्रसाद एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो दो बार ही राष्ट्रपति बने हैं। उसके बाद जितने भी राष्ट्रपति हुए वो एक एक बार ही बने हैं, और अब एक परंपरा जैसा बन गया है कि दो बार राष्ट्रपति नहीं बनेंगे। हो सकता है आगे चल करके ये परंपरा टूटे, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन पॉइंट यहाँ पर यह है कि अभी तक भारत के राष्ट्रपति दो बार सिर्फ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही बने हैं और पांच साल के पदावधि होते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है, योग्यता क्या है, पात्रता क्या है, 35 वर्ष एज है और भारत के नागरिक होने चाहिए। ये सारी चीजें हैं जो कि हम आपको अभी तुरंत बताने वाले हैं। बस आप एक बार आर्टिकल के साथ गो थ्रू हमारा हो जाइए, बस थोड़े से समय दीजिए आप आर्टिकल के साथ, क्योंकि एग्जाम में अगर आर्टिकल से क्वेश्चन पूछे तो वो छूटे नहीं, ठीक है। 58 क्या कहता है, क्वालिफिकेशन यानी कि अर्हताएं क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी 57, 57 में एलिजिबिलिटी मतलब कितने दिनों कितने बार बन सकते हैं। तो देखिए राष्ट्रपति हमारे यहाँ कितने भी बार कोई बन सकता है, मतलब कि जो बात मैंने आपको बताया था कि एक आ, मात्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं जो कि दो बार राष्ट्रपति बने हैं और कोई नहीं बना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कोई और नहीं बन सकता। ये बात हमने पहले आपको किया। उसमें एक और बात आपको हम ऐड कर देना चाहते हैं कि क्या आ, सिर्फ दो ही बार बन सकता है, क्या सिर्फ एक ही बार बन सकता है? तो ऐसा सिर्फ शब्द जो है ना, ओनली शब्द हमारे संविधान में नहीं है कि राष्ट्रपति को बनने के लिए कि नहीं भाई तुम एक ही बार बनोगे, ऐसा कोई बात नहीं है। वो कितने बार भी बन सकते हैं, बशर्ते वो हर बार चुन के आ जाए, मतलब हर बार अगर इलेक्शन में इलेक्ट होते रहे तो वो राष्ट्रपति बन सकते हैं कोई भी पर्सन। इसमें कोई बात नहीं है, हमारे संविधान में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाया गया है कि आप दो बार बने या चार बार बने, ठीक है। चलिए 58 क्वालिफिकेशन की बात कर लिए। 59 कंडीशन ऑफ द प्रेसिडेंट, मतलब कि उनकी शर्तें क्या होंगी, जब तक वो पद पे रहेंगे उनके वेतन में कटौती नहीं किया जाएगा, उनको राष्ट्रपति भवन में रहने का एक पूरा हकदार है जो राष्ट्रपति भवन बना हुआ है। फिर उनके जो भी आ, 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 मतलब क्या बोलते हैं, पदावधि के दौरान जितने भी उनके आ, लिए निर्धारित वेतन और भत्ते हैं वो सब प्रॉपर तरीके से दिया जाएगा, उसमें कहीं कोई कमी नहीं की जाएगी, संसद पर इन पे कोई चर्चा नहीं होगा। ये सारी शर्तें हैं राष्ट्रपति को लेकर के जो कंडीशंस है 59 में। फिर 61 जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा है और आप जानते हैं इस बात को लेकर के कि महाभियोग, राष्ट्रपति पे महाभियोग, तो राष्ट्रपति पे महाभियोग को लेकर के पूरा अभी हम चर्चा करेंगे। अभी इसी जो लेक्चर है उसमें सारे चर्चा हम एक बार फिर से करेंगे जो यहाँ पे लिखा हुआ है। बस आप आर्टिकल को आप संभाल लीजिए, बाकी टॉपिक को हम आपको बता देते हैं। एक बात ध्यान में रखिएगा, मैं इसलिए बोल रहा हूँ आर्टिकल को संभालने के लिए क्योंकि आर्टिकल मैटर होता है याद रखने का, इस बात को समझिएगा, ठीक है। रेफरेंस में बताने की कोशिश करता हूँ, आगे भी करते रहूंगा, लेकिन आप कितना एग्जाम तक लेके चलते हैं। और अगर आर्टिकल आपसे छूट भी जाता है तो मान के चलिए कि एक आध क्वेश्चन आपके एग्जाम में छूटेंगे, क्योंकि एक एग्जाम में एक से दो से ज़्यादा आर्टिकल नहीं पूछते हैं। पॉलिटी में पूछने के लिए बहुत बातें हैं, ठीक है। तो आर्टिकल को मैं ये नहीं कहूँगा कि एक दो क्वेश्चन पूछते तो उसको इग्नोर कर दो, मैं ये कहूँगा कि आप कितना कैरी कर सकते हैं। तीन सौ पंचानवे आर्टिकल को आप कैरी नहीं कर सकते हैं, ये मैं अच्छे तरीके से जानता हूँ, चाहे आप कितने बड़े भी तीस मार खाओ। तो हम इंपॉर्टेंट आर्टिकल के बारे में बात करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट ही है जो एग्जाम में अलग-अलग एग्जामिनेशनों में समय-समय पे पूछे गए हैं, इसलिए मैंने ये बात यहाँ पे बताई है कि आर्टिकल को आप एक बार संभाल लीजिए। अब चलिए हम लोग बात करते हैं एक एक करके पॉइंट जो हमने अभी आप तक चर्चा कर रहे थे छोटे-छोटे शब्दों में, अब बड़े-बड़े शब्दों में बात करेंगे कि क्या हो रहा है। देखिए बड़े-बड़े शब्दों में यह है कि राष्ट्रपति, देखिए हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है और प्लीज आप लोग परेशान ना होंगे, ठीक है, प्लीज। इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का जो इलेक्शन है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो जब राष्ट्रपति के इलेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे एग्जाम का क्वेश्चन कई बार पूछा है कि इलेक्शन किस प्रकार के होते हैं। अब आर्टिकल आप संभाल लिए, टॉपिक हम संभाल रहे हैं, और बड़े ध्यान से समझिए, मैं अच्छे तरीके से आपसे बात कर रहा हूँ और पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो राष्ट्रपति के इलेक्शन के बारे में जब हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि उनके इलेक्शन की जो विधि है वो है एकल हस्तांत, हस्तांतरणीय वोट के माध्यम से आनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम। यहाँ पे लिख लीजिए single transferable voting system, proportional representation by means of single transferable voting system. ये अपने आप में ये लाइन जो मैंने घेरा है एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। क्या क्वेश्चन बन जाता है कि राष्ट्रपति के इलेक्शन किस तरीके से होता है, तो एकल संक्रमणीय हस्तांतरण मत पद, अनुपातिक मत पद्धति के द्वारा राष्ट्रपति का आ, क्या बोलते हैं इलेक्शन होता है। अब आप कहिएगा सर ये एकल हस्तांतरण और सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम जो प्रोपोर्शनल वोटिंग सिस्टम ये होता क्या है? दरअसल देखिए इसके ऊपर अगर हम चर्चा करने चले ना तो हमारा 20-25 मिनट यहाँ चला जाएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको बता दूं तो राष्ट्रपति जी के चुनाव में क्या होता है कि एक आदमी एक ही वोट, मतलब कि एक व्यक्ति के लिए वोट नहीं दे सकता है। राष्ट्रपति के लिए जितने भी लोग खड़े होते हैं उनका एक लिस्ट बन जाता है और लिस्ट के बाद जो वोटिंग के लिए एलिजिबल है, अब कौन है वो आगे हम बताएंगे, जो वोट डालने के लिए एलिजिबल पर्सन है, जैसे एमपी है, एमएलए है, तो वो एमपी एमएलए या एलिजिबल पर्सन जो है ना जाकर के अपना ग्रेडिंग डालेंगे कि हम पहले नंबर पे किनको राष्ट्रपति देखना पसंद करते हैं, दूसरे नंबर पे किनको राष्ट्रपति देखना पसंद करते हैं। तो ये ग्रेडिंग के हिसाब से जब वो डालेंगे और फिर गिनती होगी, और गिनती होने के बाद अगर राष्ट्रपति का मत नहीं हुआ जितना कि जरूरी है तो फिर सबसे कम मत पाने वालों को हटा दिया जाता है और उनका मत फिर सब में बांट दिया जाता है। तो ये ट्रांसफर का जो प्रक्रिया है और इस तरीके से जो एक से ज़्यादा राष्ट्रपति पे अपना व्यू देने का जो विचार है, ये पूरा का पूरा कहानी कहता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति। अब यहाँ पे अगर मैं इसको लेकर के ज़्यादा समय बिता दूँ तो फिर ये उचित नहीं होगा, क्योंकि एग्जाम में इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा है। हाँ, कभी ज़रूरत पड़े, अगर आपको लगता है कि हम इस पर अलग से चर्चा करें तो 40-45 मिनट का पूरा क्लास होगा, हर चीज़ को हम निकाल करके और आपको बताएंगे कि कैसे राष्ट्रपति में मत दान होता है, किस तरीके से मतों को कैलकुलेट किया जाता है, एक मत का क्या वैल्यू होता है, स्टेट में, सेंटर में क्या वैल्यू होता है, एमपी की क्या वैल्यू होती है, सब बात बताएंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम फटाफट। चलिए अब अगला पॉइंट है कि राष्ट्रपति के चुनाव में जो राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं वो कंसिस्ट ऑफ, यानी कि कौन-कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रल कॉलेज, यानी कि उनके चुनाव में भाग लेने वाले लोग कौन होते हैं। यहाँ पे निर्वाचक मंडल जो है ना हिंदी में लिखा हुआ है, इंग्लिश में इलेक्ट्रल कॉलेज। देखते हैं कि कौन-कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं आपको बताता हूं। पहले भाग लेंगे पार्लियामेंट, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा के निर्वाचित सदस्य। यहाँ पे एक शब्द का प्रयोग किया है मैंने, उसको बड़े गौर से समझिएगा। निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित सदस्य, ध्यान रखिएगा कि निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा है the elected member of both house of parliament. Both house of parliament का मतलब होता है, मैं यहाँ पे खुल के लिख दूं इसलिए कि आपके मन में कोई कंफ्यूजन ना हो। राज्यसभा, राज्यसभा हिंदी में आप हिंदी इंग्लिश में राज्यसभा को राज्यसभा लिखा जाता है, लोकसभा को लोकसभा लिखा जाता है, आप लोग परेशान नहीं होंगे प्लीज बेटा, ठीक है, हिंदी में भी लिखा हुआ है। तो दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित सदस्य ही राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, पहले तो ये समझ लीजिए, मनोनीत नहीं। एक दूसरा बात यहां पर यह है कि राज्य में यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर में, माने राज्य विधानमंडल में the elected member of legislative assembly, सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, विधान परिषद इसमें इंक्लूड नहीं है। विधान परिषद राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। मेरी बात को अच्छे तरीके से ध्यान दीजिए, विधान परिषद भाग नहीं लेते हैं विधानसभा के, और उसमें भी कौन, निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं विधानसभा के। एक उसके बाद elected member legislative assembly of UT, Delhi, Pondicherry and J and K. हालांकि ये बात लिखना जरूरी नहीं था, तीसरा पॉइंट इसलिए जरूरी नहीं था, मैं आपको बड़े गौर से समझाता हूं और मेरी बातों को बड़े गौर से समझिए। इसलिए जरूरी नहीं था कि जब हम विधानसभा शब्द का प्रयोग कर दिए तो वो स्टेट में हो या यूनियन टेरिटरी में हो, यानी केंद्र शासित प्रदेश में हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। विधानसभा के जो सदस्य होंगे निर्वाचित, वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेंगे। अब यहां पे अलग से जो मैंने लिखा है उसमें एक पॉइंट जो मैंने ऐड किया है उसको ध्यान में रखिएगा कि अलग से लिखने का मतलब है कि पहले दिल्ली और पौंडीचेरी अपने आप में क्या बोलते हैं, इंक्लूड था, यानी कि एक अंडरस्टैंड था। लेकिन नए विधानसभा में एक जम्मू एंड कश्मीर में भी विधानसभा को कहा गया है। और आप जानते हैं कि जम्मू और कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी है, यानी कि अब संघ शासित प्रदेश है, राज्य नहीं है। तो यहाँ पे इसलिए इसको इस पॉइंट को ऐड किए सिर्फ जम्मू कश्मीर की वजह से, ताकि आपके मन में क्लियरिटी आ जाए, एकदम क्लियर रहे कि हाँ ठीक है, दिल्ली, पौंडीचेरी और जम्मू कश्मीर के निर्वाचित विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होंगे, वो राष्ट्रपति के वोट डालेंगे। अब पॉइंट है कि अगला राष्ट्रपति का चुनाव होगा तभी तो जम्मू कश्मीर के वोट डाल पाएंगे, क्योंकि इस राष्ट्रपति में तो बना ही है, इस राष्ट्रपति में तो वो केंद्र शासित प्रदेश बना ही है, पहले तो राज्य था और राज्य के रूप में वो वोट डालता था, ये बात सही है। तो पॉइंट यहां पर ध्यान में रखिएगा कि दिल्ली, पौंडीचेरी और जैन के जो केंद्र शासित प्रदेश है उसके भी निर्वाचित सदस्य जो विधानसभा के वो वोट डालेंगे, और साथ ही साथ जितने भी स्टेट हैं उसके निर्वाचित सदस्य विधानसभा के वोट डालेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में, और लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य वोट डालेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में।
तो निर्वाचित सदस्य एक शब्द जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अगर शब्दों का फेर हो गया तो को आंसर बदल जाएगा। केवल अगर ये दे दिया कि member of Lok Sabha, member of Rajya Sabha, या ये दे दिया कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तो यहाँ पे आप गलती कर जाएंगे। लेकिन इलेक्टेड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट दे दिया तो आप वहां पे सही कर जाएंगे। इस बात को ध्यान में आप रखेंगे। तो राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेता है वो समझ में आ गया आपको। चलिए आगे बात करते हैं। आगे जब हम बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि कौन भाग नहीं लेता है। तो देखो जो भाग लेता है और कौन भाग नहीं लेता है, ये बड़ा सिंपल है, क्योंकि जो भाग लेता है और उससे जो बच गया वो भाग नहीं लेता है राष्ट्रपति के चुनाव में। तो कौन-कौन नहीं लेता है, तो वो देखिए बड़ा आसान तरीके से लिख लिया है मैंने कि जो नॉमिनेटेड मेंबर है वो भाग नहीं लेते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर एक। फिर यहाँ नॉमिनेटेड मेंबर जो है ना भाग नहीं लेते हैं, ठीक है। विधान परिषद भाग नहीं लेते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों वाले बच्चे दोनों में लिखा हुआ है, ठीक है। फिर से यहाँ नॉमिनेटेड मेंबर भाग नहीं लेते हैं, दिल्ली जम्मू कश्मीर के नहीं लेते हैं, ठीक है, ध्यान में आ गया। चलिए, तो यहाँ हिंदी में लिखा दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य, राज्य विधानसभा के मनोनीत सदस्य, राज्य विधान परिषद के सदस्य और दिल्ली पौंडीचेरी जम्मू कश्मीर के विधानसभा के मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। यहाँ हिंदी में अच्छे तरीके से लिखा हुआ है, इंग्लिश में अच्छे तरीके से लिखा हुआ है, इस बात को थोड़ा अच्छे तरीके से आप देख लीजिएगा। तो कौन भाग नहीं लेंगे? Simple nominated member. कौन भाग लेंगे? इलेक्टेड मेंबर। कौन कौन से? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा के इलेक्टेड मेंबर, चाहे विधानसभा वो स्टेट का हो, चाहे विधानसभा वो यूनियन टेरिटरी का हो। हो गया, आगे बढ़ते हैं। बड़े गौर से समझिएगा, बहुत आराम से समझा रहे हैं, लिखा हुआ हिंदी इंग्लिश दोनों में है, समझने की प्रक्रिया में आप लोग बिल्कुल भी दिक्कत नहीं पाइएगा। एक दूसरी बात यह है कि आप जो भी बच्चे हमें देखते हैं या जो बच्चे आ, समझते हैं तो कमेंट कीजिए। अगर आपको समझ में आ रहा है तो भी कमेंट कीजिए कि हाँ हमको समझ में आ रहा है, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट कीजिए कि हमको ये चीज़ें समझ में नहीं आया। तो उससे क्या होता है कि हम आपको लिख करके या फिर ज़रूरत पड़ा तो फिर से वीडियो बना करके समझाने की कोशिश करेंगे। मेरी बात समझ लीजिए, और समझ में आता है तो भी कमेंट कीजिए और उसको शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, ठीक है। आप लोग कमेंट देखिए, कमेंट क्या होता है ना, जब आप कमेंट करते हैं तो एक टीचर के रूप में आ, वो एक तरीके का आ, क्या बोलते हैं, हौसला बढ़ाने वाली बात होती है। कैसे? क्योंकि जब आप कमेंट करते हैं तो लगता है कि हाँ मैंने ये चीज़ें पढ़ाया है, ये सही है, और अगर आपको नहीं भी समझ में आता तो भी कमेंट करते तभी लगता है कि अच्छा ये लड़का पढ़ा है और इसको समझ में नहीं आया तो मेरी जिम्मेवारी है कि मैं समझाऊं। वैसे तो लगता है कि व्यू हो गया और कमेंट नहीं आया तो लगता है कि पता नहीं देखा नहीं देखा, क्या समझा नहीं समझा, तो ये चीज़ें मन में चलती है, तो कमेंट जरूर कीजिए। चलिए, क्वालिफिकेशन फॉर द इलेक्शन, यानी कि इलेक्शन के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो क्या है।
मैंने आर्टिकल पहले बता दिया है, ठीक है, अब मैं टॉपिक से बता रहा हूं। तो मैंने आपको पहले कहा कि आप आर्टिकल एक बार संभाल दीजिए, टॉपिक हम संभाल देंगे आपको। और आर्टिकल संभालना बहुत मुश्किल नहीं है, बस आपको बस गौर से एक बार सिलसिलेवार ढंग से देख लेना है। देखिए क्वालिफिकेशन क्या है, योग्यता मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि क्या योग्यता है। तो भारत के नागरिक होना चाहिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है तो आप लोग परेशान ना होंगे हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे। भारत के नागरिक होने चाहिए, उसके बाद उनका उम्र कितना होना चाहिए, पैंतीस साल होना चाहिए। एक बात ध्यान रखिएगा, उम्र से कितने बार भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जो कितने बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें उम्रों का एक पूरा का पूरा कहानी है जो मैं आपको बता दूंगा कि कहां पर किसके लिए कितना उम्र की जरूरत है, मैं अभी बता दूंगा, पहले इसको कंप्लीट कर दूं। तो क्वालिफिकेशन 35 साल होना चाहिए उम्र, कम से कम मिनिमम 35 ईयर होना चाहिए। लोकसभा के मेंबर के लिए क्वालिफाई होना चाहिए, यानी कि should be qualify as the Lok Sabha member. देखिए यहाँ पे एक शब्द लिखा हुआ है कि लोकसभा के मेंबर के लिए क्वालिफाई होना चाहिए, यानी कि चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, लोकसभा का मेंबर नहीं होना चाहिए। मेरी बात समझिए, अगर वो लोकसभा का मेंबर हुआ तो राष्ट्रपति का चुनाव नहीं लड़ सकता है, उसको चुनाव लड़ने से पहले या चुनाव लड़ने के लिए लोकसभा की सदस्यता को त्यागना होगा। तो लोकसभा के सदस्य होना और लोकसभा के सदस्य होने के लिए योग्यता रखना, इस दोनों में अंतर है। यानी कि मैं टीचर हूं और मेरे पास टीचर की योग्यता है, इस दोनों में अंतर है। किसी बंदे के पास टीचर की योग्यता होते हुए भी वो टीचर नहीं होगा, हो सकता है ऐसा पॉसिबिलिटी है। आप जानते होंगे कुछ लोगों को कि चलो उनके पास योग्यता तो बहुत है लेकिन वो पढ़ाते नहीं है या फिर टीचर नहीं है। और कोई बंदा ऐसा होगा कि टीचर के लिए योग्यता रखते हैं और टीचर भी हैं, ये भी बात है। दोनों बातें आप समझ में आ रहे हैं। तो यहां पर क्या है कि लोकसभा के सदस्य होना और लोकसभा के सदस्य के लिए योग्यता रखना, दोनों में अंतर होता है। तो योग्यता रखना होगा, सदस्य होना जरूरी नहीं है। और अगर सदस्य हुआ तो उनको सदस्यता छोड़नी होगी राष्ट्रपति के बनने के लिए, इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, अच्छा यहाँ पे राज्यसभा के सदस्य के रूप में योग्यता अगर लिख दिया तो ये गलत हो जाएगा, राज्यसभा के सदस्य के रूप में वाइस प्रेसिडेंट में आता है, तो ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, should not hold any office of profit under union government or any state government or any local authority and any, any public authority। मतलब ये है कि सिंपल पॉइंट जो इतना सारा बात मैंने आपको लिखा है लास्ट में, उसमें सिर्फ एक ही बात है कि लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए। जो नॉर्मली टीचर पढ़ाते हैं उसका एक ही लाइन होता है कि लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए, ना यूनियन गवर्नमेंट में, ना स्टेट गवर्नमेंट में, ना कोई लोकल अथॉरिटी में, ना कहीं कोई पब्लिक अथॉरिटी में, कहीं भी लाभ के पद पे नहीं हो। अगर है तो वो छोड़ दे, छोड़ दे, उसके बाद राष्ट्रपति का चुनाव लड़े। कहने का मतलब राष्ट्रपति बनने के लिए आपको लाभ का पद छोड़ना होगा, और अगर लाभ के पद पर रहते हैं तो फिर राष्ट्रपति आप नहीं बन सकते हैं। बड़ा सिंपल पॉइंट है, इसको बड़े सिंपल तरीके से देखिएगा, ठीक है। तो लाभ के पद पे नहीं रहना चाहिए। तो योग्यता में क्या देखा, भारत के नागरिक होने चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा, पैंतीस साल उम्र होना चाहिए। तीसरा क्या लिखा कि वो लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता रखते हो। और चौथा क्या लिखा, लाभ के पद पे नहीं होना चाहिए। इतना ही पॉइंट हमने आपको यहाँ पे योग्यता के बारे में बताया है, इसको ध्यान में आप रखिएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि लाभ के पद जो है ना वो आ, क्या कहलाता है, इसके बारे में थोड़ा सा पॉइंट है। देखिए ए सिटिंग प्रेसिडेंट, यहाँ पे इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में लिखा हुआ है, कोई भी प्रेसिडेंट जो सिटिंग है, जो वर्तमान प्रेसिडेंट है, है ना, और वाइस प्रेसिडेंट है या गवर्नर है या मिनिस्टर है किसी यूनियन में, उसको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जो है ना क्या है, नॉट डीम्ड, नहीं समझा जाएगा उसको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। हिंदी में क्या लिखा हुआ है, संघ के वर्तमान अध्यक्ष या उपाध्यक्ष, राज्यपाल, ठीक है, लाभ का पद धारण करने वाला नहीं। यहाँ पे अध्यक्ष उपाध्यक्ष का मतलब होता है, सॉरी यहाँ पे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति, हिंदी वाले बच्चे राष्ट्रपति कर लीजिएगा, ये थोड़ा सा एक गलत आ, आ, क्या बोलते हैं लिखा हुआ है, राष्ट्रपति और उपाध्यक्ष की जगह क्या लिखेंगे, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद हो या राज्यपाल का पद हो, किसी मंत्री का पद हो, उसे लाभ का पद नहीं माना जाएगा, वो राष्ट्रपति के चुनाव के लिए योग्य होते हैं। ये एक छोटा सा पॉइंट मैंने आपको जानबूझ करके बता दिया है, आप इसको लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। मुझे लगता है कि एग्जामिनेशन में आपको ये क्वेश्चन मैंने सॉल्व नहीं किया है, अगर आपने सॉल्व किया तो आप कमेंट करेंगे नहीं सर मैंने इसको सॉल्व किया, तो आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अगर आपके एग्जामिनेशन में कभी आया हो, आपसे सॉल्व हो या ना हो, दोनों ही हालात में ओथ और अफर्मेशन यानी कि शपथ की बात हो रही है, राष्ट्रपति के शपथ लेने की बात हो रही है, तो उनको शपथ कौन दिलाएगा, तो उनको शपथ दिलाएगा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। ये बात मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि chief justice of supreme court. यहाँ पे देखो प्रेसिडेंट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है ना। अब chief justice of India CJI बोलते हैं इसको, सीजेआई बोलते हैं, या इसको सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बोलते हैं। और अगर यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा, और अगर सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश ना हो या किसी कारण से ना नहीं रहे, उपस्थित नहीं हो, तो उनके बदले में कोई भी वरिष्ठ न्यायाधीश जो सुप्रीम कोर्ट का हो वो राष्ट्रपति का शपथ दिला दिलाएंगे। जैसे कि उनकी अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश द्वारा दिलाया जाता है। अगर वो उपस्थित ना हो तो जो वरिष्ठतम न्यायाधीश है यानी कि जो सुपीरियर न्यायाधीश है उनके द्वारा शपथ दिलाया जाएगा। इस बात को ध्यान में आप अच्छे तरीके से रखेंगे जब हम बात करते हैं राष्ट्रपति के पद की शपथ का। तो कौन सा पद दिलाते हैं? सीजेआई। सिंपल पॉइंट, अगर एक लाइन में लिखना है तो सीजेआई, अगर एक लाइन में लिखना है तो, और अगर इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाना है तो सीजेआई शपथ दिलाता है। उनकी अनुपस्थिति में कोई भी न्याय, कोई भी वरिष्ठतम न्यायाधीश है ना, सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला बढ़ते हैं तो अब इनके कंडीशंस यानी कि इनके जो शर्तें हैं राष्ट्रपति के कार्यालय का वो क्या है, कंडीशंस देखते हैं, शर्तें क्या हैं। तो शर्तें हैं कि उन्हें किसी सदन का, राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए। ये बात हमने आपको बताया कि लोकसभा के सदस्यता की योग्यता तो रखते हो लेकिन सदस्य नहीं हो, यही बात है ना, सदन का सदस्य नहीं होना लोकसभा या राज्यसभा दोनों में। विधानमंडल का मतलब विधानसभा या विधान परिषद दोनों का सदस्य नहीं होना चाहिए, अगर है तो वो सदस्यता छोड़ दे। एक, लाभ का पद धारण नहीं करता हो, जिसके बारे में हम लोगों ने पहले चर्चा कर लिया कि लाभ के पद को धारण नहीं करते हो। एक दूसरा क्या है कि उनका जो निवास है, यानी कि जो राष्ट्रपति भवन, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है बच्चा, ठीक है, बिल्कुल परेशान नहीं होना, क्योंकि मैंने ज्योग्राफी क्लासेस में सिर्फ इंग्लिश लिखा है तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आया है, तो अभी हिंदी इंग्लिश दोनों लिखा हुआ है और हिंदी में बताने की कोशिश इसलिए कर रहा हूँ कि हिंदी वाले बच्चे भी हमारे थोड़े खुश हैं और इंग्लिश वाले बच्चे तो खुश रहेंगे ही रहेंगे, दोनों खुश रहें, रहेंगे रहेंगे नहीं, दोनों खुश रहे, सॉरी। चलिए, हिंदी इंग्लिश का कोई भेदभाव नहीं है मेरे मन में, ये बात ध्यान रखना। चलो, राष्ट्रपति भवन <clears throat> के उपयोग के लिए किराए के भुगतान के बिना हकदार है, यानी कि ये राष्ट्रपति भवन का को एंजॉय करेंगे क्योंकि ये भवन उन्हीं के लिए है और उसके लिए उनको कोई किराया नहीं देना होगा। ये एक बड़ा छोटा सा बात है जो मैंने आपको लिखा है, इसके लिखने की जरूरत नहीं है। राष्ट्रपति भवन तो जानते ही हैं, राष्ट्रपति भवन ही है, राष्ट्रपति भवन कभी आपने देखा हो राष्ट्रपति भवन। चलो, ऐसे परिलब्धियों, भत्तों और विशेषाधिकारों का हकदार है जो संसद द्वारा निर्धारित किया जाता है। अब इसको इंग्लिश में पढ़ना ज्यादा आसान होता है, कैसे कि he entitled for such emoluments, allowance and privilege, ठीक है, जो भी संसद तय करेगी वो इनके लिए हकदार है और जब तक वो अपने पद पे है उस पर कम नहीं किया जा सकता है। आप राष्ट्रपति के जो चीजें हैं उसको बढ़ा सकते हैं। बढ़ाने का मतलब ये है कि अगर उनके खिड़की में एक पर्दा लगा हुआ है तो दूसरा पर्दा बढ़ा दीजिए, ठीक है, ये चलेगा। लेकिन दस खिड़की में से एक खिड़की का पर्दा हटा दीजिएगा, ये नहीं चलेगा। मतलब कमी कुछ भी नहीं कर सकते हैं, बढ़ाने के लिए आप बढ़ा सकते हैं जब तक उनकी पदावधि है जिसके शर्त पे वो बैठे हैं, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि भत्तों को कम नहीं किया जा सकता है, यानी कि आप कम नहीं किए कर सकते हैं। ये बात हमने आपको राष्ट्रपति के कंडीशंस के बारे में बात किया। अब हम लोग बात करते हैं राष्ट्रपति की सैलरी कितनी है, यानी कि उनको वेतन कितना मिलता है। तो देखो गरीबों, राष्ट्रपति का वेतन कितना है, सामने में लिखा हुआ है पांच लाख। अब तुमको लग रहा है पांच लाख साल में क्या, नहीं, तुम लोग गरीब हो, गरीब की तरह सोचोगे। पांच लाख रुपया महीना में इनको वेतन मिलता है बेटा, याद रखना, ठीक है, पांच लाख रुपया महीना। और ऊपर से अदर, मतलब अदर अलग। अब अदर में क्या है, उनको बग्गी मिलता है। देखो ना बग्गी, राष्ट्रपति का बग्गी। जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था, ध्यान से समझ लेना, जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था तो उस बग्गी को कि भाई ये कहाँ जाएगा, भारत में जाएगा कि पाकिस्तान में जाएगा, तो टॉस किया गया था, क्वाइन किया गया था और उस क्वाइन में भारत ने उस बग्गी को जीता था। तो ये बात याद रखिएगा, जो राष्ट्रपति का बग्गी है वो हम टॉस से जीते हैं, तो वो बग्गी मिलता है। उसके बाद इतना बड़ा राष्ट्रपति भवन है जिसको पहले वायसराय हाउस कहा जाता था, इतना बड़ा राष्ट्रपति भवन मिलता है। उनके पास दुनिया भर के कर्मचारी हैं, कहते तीन हजार कर्मचारी राष्ट्रपति जी के लिए काम करते हैं। राष्ट्रपति जी के लिए अलग से फोर्सेज होते हैं, उनका जो आ, क्या बोलते हैं सिलेक्शन होता है वो अलग से होता है। मतलब ऐसा नहीं कि कहीं से भी फोर्सेज को भेज दिया जाए। राष्ट्रपति के भवन में जो फोर्सेज आप देखते हैं, नीला पीला हरा काला जैसा अलग तरीके का ड्रेस पहन के और करतब दिखाते हुए, वो फोर्सेज होते हैं जो राष्ट्रपति का पर्सनल फोर्सेज होते हैं, घोड़े पे आगे चलते हुए। और भी बहुत सारी बातें हैं जो राष्ट्रपति को मिलता है। एक बात ध्यान रखिएगा, उनके खाना, उनका हर चीज़, उनका बहुत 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 बात है। तो सैलरी और अदर अलाउंस में आप समझ रहे हैं ना, पाँच लाख रुपया जो मिलता है वो बच ही जाता होगा, कहाँ खर्चा करेगा इतना सारा तो। और भारत का राष्ट्रपति है भाई, भारत का राष्ट्रपति है, the first person, the first person of India, ये बात याद रखिएगा। चलिए, टर्म ऑफ प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति का वेतन हो गया। अब राष्ट्रपति के कार्यकाल की बात करते हैं। हम लोगों ने पहले भी बात किया कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने सालों का होता है, तो पांच साल का होता है। यहाँ पे पांच सालों का राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है और वो कितने बार भी चुने जा सकते हैं, है ना। ये कितने बार भी यहाँ पे लिखे, he also eligible for re election may he may be elected for any number of term, यानी कितने बार भी वो चुने जा सकते हैं किसी भी अवधि, यानी कितने बार भी, यहाँ पे लिख सकते हैं कितने बार भी चुने जा सकते हैं, कितने बार भी चुने जा सकते हैं, ये बात आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो दो बार चुने गए हैं, बाकी कोई ऐसा राष्ट्रपति नहीं है जो दो बार ही चुने गए हैं भारत के राष्ट्रपति के रूप में। और अब तो ये सिलसिला चला आ रहा है कि एक ही राष्ट्र एक ही बार बनते हैं, दोबारा नहीं बनते हैं। लेकिन अब जरूरी नहीं है जो मैं बनने बात बताया वो सही हो, आगे चल करके, आगे चल करके, पीछे तो नहीं हुआ है, आगे चल करके किसी को दोबारा तिबारा भी बनाया जा सकता है या वो बन सकते हैं अगर उनमें ऐसी क्वालिटी हो तो, ये बात को आप समझिएगा, ठीक है। लेकिन अभी तक सिर्फ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही ऐसे राष्ट्रपति रहे हैं जो दो बार ही भारत के राष्ट्रपति रहे हैं, उसके बाद और कोई नहीं, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा। तो उनके कार्यकाल पांच साल के होते हैं और दोबारा तिबारा कभी भी कितने बार भी बन सकते हैं, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन कोई लिमिटेशन नहीं लगा हुआ है। एक बात याद रखिएगा कि हमारे भारत के राष्ट्रपति का चुनाव होता है, जो बात हमने आपको इससे पहले बताया कि चुनाव होता है और चुनाव में कौन भाग लेता है, ये भी बात हमने आपको बताया। अब जरा याद कीजिए कि जब हमने आपको प्रियम्बल पढ़ाया था तो उस समय मैंने कहा था कि भारत एक गणराज्य है और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। एग्जाम का क्वेश्चन क्या बन जाता है कि गणराज्य किसको कहते हैं। गणराज्य यहाँ पे लिख देता हूं मैं हिंदी में गणराज्य, इंग्लिश में रिपब्लिक, ठीक है, रिपब्लिक किसको कहते हैं? तो देखो रिपब्लिक उसको कहते हैं जिस देश के हेड का इलेक्शन हो वो देश रिपब्लिक कंट्री कहलाता है, है ना। तो head of the country, head of the state, state का मतलब आप समझ रहे हैं ना, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ head of the state, state यानी कि कंट्री की बात कर लिए, head of the state elected, ठीक है, head of the state elected the state called, called as republican state या रिपब्लिकन कंट्री, कंट्री स्टेट, ठीक है। जिस भी स्टेट का हेड का इलेक्शन हो, अगर वो निर्वाचित हो, उस देश का हेड, हेड का मतलब पहला व्यक्ति, ठीक है, फर्स्ट सिटीजन, फर्स्ट सिटीजन, पहला व्यक्ति इलेक्टेड हो, वो देश रिपब्लिकन कहलाएगा। अब थोड़ा सा एग्जाम्पल बता दूं, उसके बाद फिर मैं फिर से एक बार राष्ट्रपति की तरफ आगे बढ़ूंगा। एग्जाम्पल है जैसे भारत रिपब्लिकन कंट्री है, ठीक है, और पाकिस्तान हमारा रिपब्लिकन कंट्री है, ठीक है, और यूएसए हमारा रिपब्लिकन कंट्री है, ठीक है। ये एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ कुछ कुछ, जिसका भी नाम लीजिएगा मैं बता दूंगा रिपब्लिकन है या आ, वो क्या है, आ, नहीं है रिपब्लिकन। चलिए अब नहीं है उसके एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कि हमारा यूनाइटेड किंगडम, इंग्लैंड, वो रिपब्लिकन नहीं है, ठीक है। जैसे नॉर्थ कोरिया, वो रिपब्लिकन नहीं है, ठीक है। जैसे रसिया, वो रिपब्लिकन है, व्लादिमीर पुतिन जानते हैं वो रिपब्लिकन है। और जैसे कि हमारा जापान, वो रिपब्लिकन नहीं है, वहाँ पे राजा है, ठीक है। उसी तरीके से जहाँ भी राजा रानी अभी भी मौजूद है, ठीक है, सर्वोच्च रूप से, वो रिपब्लिकन नहीं होगा, लेकिन जहां भी पहला नागरिक का चुनाव हो जाए वो रिपब्लिकन कंट्री होगा। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, जो बात मैंने आपको बताया है बोर्ड पे भी लिख दिया है, हिंदी वाले बच्चे भी ध्यान में रखिएगा। गणराज्य वो होते हैं जिसके हेड यानी जिस देश का प्रथम व्यक्ति का, का निर्वाचन हो वो देश रिपब्लिकन यानी कि गणराज्य देश कहलाता है, गणराज्य कहलाता है। चलिए अब हम लोग बात कर रहे थे राष्ट्रपति के कार्यकाल का, तो वो बात हम लोगों ने कर लिया। अब देखते हैं, अच्छा यहाँ पे कुछ वेतन है वो जरा सा एक बार हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा इसको। ये राष्ट्रपति से जुड़ा हुआ नहीं है लेकिन अलग से है, तो थोड़ा सा अपने कॉपी में अलग से इसको लिख लीजिएगा प्लीज, अलग से इसको लिख लीजिएगा। हालांकि नोट्स आपको हम प्रोवाइड कराएंगे, उसमें ये लिखा हुआ आपको मिलेगा। देखिए सरकारी अधिकारियों का वेतन है इसमें, और जो प्रेसिडेंट, यहाँ पे प्रेसिडेंट राष्ट्रपति होना चाहिए, अध्यक्ष हो जाता है। और थोड़ा सा लिखने का जो समस्या है, ये मुझे लगता है कि जो ट्रा, ट्रांसलेशन की ये समस्या यहाँ पे दिख रहा है आपको। उपराष्ट्रपति, ठीक है, उपराष्ट्रपति। तो प्रेसिडेंट का पाँच लाख है, वाइस प्रेसिडेंट का चार लाख है, गवर्नर का साढ़े तीन लाख है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का तीन लाख पच्चीस हजार है, ठीक है। सीजेआई का दो लाख अस्सी हजार है, सीजेआई मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। तो और उच्चतम न्यायालय के यहाँ पे लिखा हुआ है न्यायाधीश दो लाख पचास हजार है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश का। Chief justice of high court का दो लाख पचास हजार है, chief justice of high court का। लेकिन जजेस of high court, other जजेस ऑफ हाई कोर्ट का दो लाख पचास पच्चीस हजार है, निर्वाचन आयुक्त का दो लाख पचास हजार है, सीएजी का दो लाख पचास हजार। ये बड़ा आसान है इसको याद रखना। जैसे कि राष्ट्रपति का पाँच लाख तो भैया उपराष्ट्रपति का कम होगा तो चार लाख, राज्यपाल का उनसे कम होगा तो साढ़े तीन लाख, सिंपल पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद गवर्नर का थोड़ा सा कम होगा तो तीन लाख पच्चीस हजार। फिर क्या है, मुख्य न्यायाधीश जो सुप्रीम कोर्ट का है उस उनका दो लाख अस्सी हजार है, तो सुप्रीम कोर्ट के दूसरे न्यायाधीश है वो दो लाख पचास हजार। अब हाई कोर्ट चूंकि सुप्रीम कोर्ट से छोटा होता है हाई कोर्ट, तो हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का दो लाख पचास हजार होगा और हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीश का दो लाख पच्चीस हजार होगा। यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और सीएजी। तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ऐसे अरेंज करके देख लीजिएगा, अरेंज तरीके से याद कीजिएगा तो ये याद हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने अरेंज किया है उसको बार बार सुन लीजिएगा। तो ये कुछ सैलरी है, कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और एक बात और बता दूं, एक बार आपको इसको क्रॉस चेक भी कर लेना है। किस लिए क्रॉस चेक कर लेना है, हालांकि मैंने क्रॉस चेक करके लिखा है, हो सकता है हो सकता है ह्यूमन एरर कभी भी आपके सामने में दिख सकता है, तो उसके लिए मैंने आपको कहा कि एक बार क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अब राष्ट्रपति का एक सेगमेंट हमारा यहाँ समाप्त होता है। एक सेगमेंट का मतलब ये होता है कि हम राष्ट्रपति के बारे में जो बेसिक बातें थी वो सारी बात हम लोगों ने यहाँ पे जान लिया कि भारत के राष्ट्रपति, उनकी जो योग्यताएं हैं, उनका निर्वाचन, उनके जो शर्तें हैं, या फिर उनके पास जो भी आ, क्या बोलते हैं, कितने समय तक रहेंगे, क्या और कंडीशंस हैं, ये सारी बातें हम लोगों ने यहाँ तक कर लिया है, उनकी सैलरी वगैरह सब की बात कर लिया। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे अगला जो सेगमेंट है राष्ट्रपति जी के बारे में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के क्वेश्चन यहाँ से बहुत आते हैं, वो ये है कि उनके जो आ, क्या बोलते हैं अधिकार है, उनके जो पावर्स हैं वो क्या है, उनकी शक्तियां क्या है, राष्ट्रपति की शक्तियां, जो हिंदी में आप बोलते हैं शक्तियां। हालांकि यहाँ पे मोटा मोटी मैंने सात प्रकार में बांटा है और यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि सबको बताऊं अलग अलग से, सबको बताऊंगा मैं, परेशान होने की जरूरत नहीं है, एक एक चीज को बताऊंगा। चलिए तो राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले है कार्यपालिका शक्ति, ये बात ध्यान रखिएगा। उसके बाद है विधायी शक्ति, लेजिस्लेटिव पावर, फाइनेंशियल पावर यानी कि वित्तीय शक्ति, जुडिशियल पावर यानी कि न्यायिक शक्ति, डिप्लोमेटिक पावर यानी कि कूटनीतिक शक्ति, मिलिट्री पावर यानी कि सैन्य शक्ति, इमरजेंसी पावर यानी कि आपातकालीन शक्ति। अब आप कहेंगे कि ये तो शक्ति हो गया खत्म, तो हाँ हो गया खत्म, शक्ति खत्म, बात खत्म, राष्ट्रपति खत्म। ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। राष्ट्र शक्ति अभी खत्म नहीं हुई है, शक्तियां बहुत है बची हुई राष्ट्रपति के पास, बस वो यूज नहीं कर रहे हैं अच्छे तरीके से। दरअसल ये बात भी अपने आप में बड़ी खूबसूरत है। मैं आगे बढ़ने से पहले कुछ बातें आपको बता दूं, बड़ी खूबसूरत बात है, वो क्या है वो बताते हैं। देखिए, राष्ट्रपति की शक्ति तो राष्ट्रपति के होते हैं, ठीक है। तो राष्ट्रपति जो होते हैं ना वो नॉमिनल हेड है हमारे देश के, नॉमिनल हेड है, नॉमिनल हेड, ठीक है ना। कुछ बातें जो एग्जाम के भी हो जाते हैं और कुछ आपके कॉन्सेप्चुअल चीज़ें भी आपको दिखना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको कहा कि किसी भी एग्जाम में जाओ तो थोड़ा सा बताना पड़ता है ना। नॉमिनल हेड है यानी कि नाम मात्र का प्रधान है राष्ट्रपति, नाम मात्र का प्रधान है, नाम मात्र का प्रधान। अब कुछ लोग आ, कुछ टीचर, खास करके जब मैं पढ़ रहा था ना, आ, जब हमारे टीचर हमको पढ़ाते थे तो उस समय राष्ट्रपति जी को रबर स्टाम्प बोलते थे, वो रबर स्टाम्प है, रबर स्टाम्प है। और दिल्ली के गलियों में, मुखर्जी नगर के गलियों में ये फेमस है रबर स्टाम्प जैसी बातें। अगर कोई वहाँ से देख रहा हो बच्चा और उन गलियों को थोड़ा बहुत भी समझा होगा तो वहाँ पे रबर स्टाम्प जैसी चीज़ें खूब चलती हैं। तो राष्ट्रपति जी मैं कहता हूँ नाम मात्र के प्रधान है, रबर स्टाम्प थोड़ा ठीक नहीं लगता है, ऐसा लगता है कि उनकी पूरी वैल्यू को आपने डिग्रेड कर दिया है। मैं मैं अपर ग्रेड पे रखता हूँ राष्ट्रपति जी को हमेशा, और हमारा संविधान रखता है तो मैं भी रखता हूँ, चूँकि मैं संविधान को मानने वाला लोगों में से एक हूँ, आप भी मानते हैं, ठीक है। तो नाम मात्र के प्रधान है, लेकिन जो बर, जो वास्तविक प्रधान है, जिसको रियल हेड कहते हैं, रियल हेड, रियल हेड कहते हैं, जिसको वास्तविक प्रधान कहते हैं, वो हमारे प्रधानमंत्री हैं। वास्तविक प्रधान, वास्तविक प्रधान कौन है? प्रधानमंत्री। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वास्तविक प्रधान प्रधानमंत्री हैं। और हमारे प्रधानमंत्री पिछले सात आठ सालों से, दो हज़ार चौदह से, आ, बाकी साल आप जोड़ लीजिए, अभी इक्कीस बाईसवां चलने लगा है तो आठवें में प्रवेश कर गए हैं, तो या नहीं करे जाएंगे। तो पिछले दो हज़ार चौदह से हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, और नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हैं और वो रियल हेड हैं, यानी कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो रियल हेड होते हैं, और जो राष्ट्रपति होते हैं वो नॉमिनल हेड होते हैं। तो ये इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब थोड़ा सा मैं आपको एक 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 शब्द में, मतलब एक लाइन में समझा देता हूँ, और वही एक लाइन जो है ना चीज़ों को बदल देती है। वो एक लाइन ये है कि राष्ट्रपति जो भी काम करते हैं, जो भी पावर आप यहाँ पे पढ़ेंगे और जो मैं अभी आपको पढ़ाने वाला हूँ, एक एक पावर हम छोड़ेंगे नहीं आपको अभी, ऐसे ख़त्म नहीं होता है। तो जो राष्ट्रपति के जो भी पावर हैं वो मंत्री परिषद मंत्री परिषद के सुझाव पे वो अपने पावर का यूज करते हैं। तो राष्ट्रपति जी वही करते हैं जो मंत्री परिषद उनको सलाह देती है। तो जिसको संविधान ने बड़े अच्छे तरीके से लिखा है और लोग भी अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं जो भी टीचर हैं, कि मंत्री परिषद के सलाह पे राष्ट्रपति अपने निर्णय लेते हैं। अब यहाँ पे पॉइंट है कि तो मंत्री परिषद का हेड कौन होता है? Who is the head of क्या बोलते हैं, कैबिनेट या uh, जो भी आप समझते हैं, तो वो प्रधानमंत्री होते हैं। तो मंत्री परिषद का जो मिनिस्टर्स, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, उसके हेड कौन होते हैं? Prime minister. तो जब प्रधानमंत्री मंत्री परिषद के हेड है तो इसका मतलब है कि प्रधानमंत्री का डिसीजन को राष्ट्रपति को मानना होगा, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जो डिसीजन लेते हैं वही राष्ट्रपति अमूमन अमूमन मानते हैं। अमूमन शब्द का प्रयोग या फिर अमूमन का मतलब होता है कि मानते हैं, आ, आ, ऑलमोस्ट, क्योंकि कभी-कभी नहीं भी मानते और जब नहीं मानते हैं तो दोनों में क्लैश हो जाता है, यानी कि एक लड़ाई जैसी घटनाएँ हो जाती है। जैसे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और जवाहरलाल नेहरू दोनों भारत रत्न हैं हमारे, और उन दोनों के बीच में किसी बात को लेकर के क्लैश हुआ था, वो बात हम बाद में बात करेंगे, पढ़ाएंगे अभी वीटो पावर में उन दोनों के बारे में चर्चा करेंगे, तो उनके बारे में क्लैश हो गया था। फिर वहाँ पे मनमोहन सिंह जी के समय में हमारे राष्ट्रपति जी थे एपीजे अब्दुल कलाम, तो वहाँ पे सोनिया गांधी को लेकर के कुछ लाभ का पद को कहानी को लेकर के थोड़ा सा मनमुटाव हो गया था। तो और भी चीज़ें हैं जहाँ पे आप राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बीच में मनमुटाव का उदाहरण आप दे सकते हैं, लेकिन ये बहुत कम है, मतलब बहुत लीस्ट है। मैक्सिमम टाइम राष्ट्रपति को वही करना है जो प्रधानमंत्री, जो देश के प्रधानमंत्री चाहते हैं, जो मंत्रिपरिषद चाहते हैं। तो इसी वजह से जो बात मैंने यहाँ पे अभी दो तीन मिनट से कर रहा था, इसी वजह से नॉमिनल हो जाते हैं भारत के राष्ट्रपति और रियल हो जाते हैं भारत के प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री हमारा क्या है, रियल हेड है, और राष्ट्रपति हमारे क्या है, नॉमिनल हेड है। इसको भी आप एक बार समझने की कोशिश कीजिएगा, समझिएगा किस वजह से, क्योंकि राष्ट्रपति जो भी काम करते हैं वो मंत्रिपरिषद के सलाह पे करते हैं, तो उनका सलाह मानना उनके लिए बाध्यकारी होता है, और इस वजह से जो भी प्रधानमंत्री करते हैं वो, तो इसलिए आप एक बात और देखिएगा कि अगर कुछ गलती होता है तो लोग प्रधानमंत्री को ही दोष देते हैं, और कुछ सही होता है तो प्रधानमंत्री की ही वाहवाही होती है। हमारे यहाँ राष्ट्रपति को दोष देना और राष्ट्रपति का वाहवाही होना कभी सुने नहीं है आप। हो सकता है कभी सुन लिया हो, कोई राष्ट्रपति ऐसा काम कर गया हो, वो अलग बात है, लेकिन नॉर्मली अगर अभी नरेंद्र मोदी हैं, अगर उनकी वाहवाही आप करते हैं तो उनका, उनको करते हैं, और उनकी किसी नीति से आपको अच्छा नहीं लगता है तो उनको ही आप उनका दुष्प्रचार करते हैं या उनके खिलाफ में आप बातें बोलते हैं, आवाज़ उठाते हैं। ठीक है, चलिए अब राष्ट्रपति के पावर के बारे में बात करते हैं कि इनकी शक्तियां क्या हैं, इनके पावर क्या है। सात शक्ति में हम लोगों ने बांटा है और एक एक करके हम लोग देखने की कोशिश करेंगे और अच्छे तरीके से हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। एक बात याद रखिएगा कि कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो टॉपिक में होंगी तो उसको टॉपिक में समझाएंगे, लेकिन आज ही अभी इसी समय हम समझाएंगे। ठीक है, चलिए कार्यपालिका शक्ति, राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति क्या होते हैं? तो पहली बात तो ये प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों को नियुक्त करते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, प्लीज आप लोग परेशान नहीं होंगे, please. Appoints prime minister and other ministers, यानी कि इनके अपॉइंटमेंट की शक्ति है। तो प्रधानमंत्री या अन्य मंत्रियों को कौन ये नियुक्त करते हैं। आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री का शपथ समारोह या अन्य मंत्रियों का शपथ समारोह किस तरीके से राष्ट्रपति जो है ना शपथ समारोह कराते हैं, यानी शपथ दिलाते हैं मंत्रियों को, तो ये अपॉइंट करते हैं। ठीक है, चलिए, और उसके बाद यहाँ पे देखिएगा ये महान्यायवादी को नियुक्त करते हैं, यानी कि अटॉर्नी जनरल को नियुक्त करते हैं। राष्ट्रपति जो है ना अटॉर्नी जनरल को नियुक्त करते हैं। अटॉर्नी जनरल, हम अटॉर्नी जनरल को अलग से पढ़ेंगे, ठीक है, अलग से पढ़ेंगे। उसके बाद और भी है, अब यहाँ पे मैं बता दूं कौन कौन है। सीएजी है जिसको आप नियंत्रक महालेखा परीक्षक बोलते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर है जिसको आप मुख्य निर्वाचन आयुक्त बोलते हैं, और अन्य चुनाव आयुक्त भी होता है। आप जानते हैं कि एक निर्वाचन मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो अन्य निर्वाचन आयुक्त है, इसको भी हम अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। सीएजी को भी अलग से पढ़ेंगे, chairman and member of UPSC इसको भी अलग से पढ़ेंगे, ठीक है, इसको भी नियुक्त करते हैं। गवर्नर, इसको भी हम अलग से पढ़ेंगे, गवर्नर को भी नियुक्त करते हैं। तो ये इतने सारे नियुक्तियां इनकी होती है, और भी कुछ चीजें छूट रही हैं उनको भी नियुक्त करते हैं, ठीक है। जैसे ये प्रशासक को नियुक्त करते हैं, यानी यूनियन टेरिटरी में जो प्रशासक होते हैं, जैसे दिल्ली में जो एलजी लेफ्टिनेंट गवर्नर होंगे, पौंडीचेरी में जो होंगे, या फिर अंडमान निकोबार में होंगे, लक्षद्वीप में होंगे, दादरा नागर और हवेली जो है वहाँ पे अगर जो होंगे, जो दमन दीव दोनों अब एक हो गया है, तो उनके प्रशासक या जम्मू कश्मीर तो या चंडीगढ़, उनके प्रशासक को भी ये नियुक्त करते हैं, तो उनको भी ये नियुक्त करते हैं, ठीक है। चलिए आगे, अगला पॉइंट ये है कि ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है और इसको बड़े गौर से देखिएगा। हालांकि ये सारे भी क्वेश्चन एग्जाम के बने हैं कि सीएजी को कौन नियुक्त करता है, अटॉर्नी जनरल को कौन नियुक्त करता है, ये बड़ा आसान क्वेश्चन होते हैं और इसको बड़े आसान तरीके से आप टिक करके आएंगे, राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। यहाँ पे कोई भी गलती कोई करेगा नहीं। और मैं बता दूं कि ये सबको अलग अलग से पढ़ेंगे जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपके मन में कोई बात होना नहीं चाहिए, इसको हम पढ़ेंगे ही, ठीक है। अगला पॉइंट ये जो है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इस पर ध्यान नहीं जाता है और ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है और ये गलती करके लोग आ जाते हैं। है क्या कि राष्ट्रपति किसी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर सकते हैं, यानी कि शेड्यूल एरिया घोषित कर सकते हैं, और वहां के प्रशासन का भी व्यवस्था कर सकते हैं, और वहां के प्रशासन में वो राज्यपाल का एक बार सुझाव मांगेंगे, कुछ इस तरीके की बातें हैं। तो इसको ध्यान में रखिएगा कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसके पास है, तो राष्ट्रपति के पास है। मैं इस क्वेश्चन को फिर से बता दूं क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है और ये गलती आप ना करके आए कि किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र कौन घोषित करता है, तो राष्ट्रपति करता है, और वहां के जो पूरी देख रेख है, प्रशासन है, वो भी राष्ट्रपति तय कर सकते हैं, तय करते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो उनके कार्यपालिका शक्ति के अंतर्गत आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी अपॉइंटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, और चूंकि ये जितने सारा मैंने लिखा है ना, इस सब का मतलब एक ही होता है, अपॉइंट्स, यानी कि वो अपॉइंट करते हैं। किसको किसको अपॉइंट करते हैं, अंडरलाइन कर दो और सबका नाम लिख दो, पीएम, मिनिस्टर, सीएजी, है ना, अटॉर्नी जनरल, गवर्नर, सबका नाम लिख दो, इलेक्शन कमीशन, यूपीएससी के चेयरपर्सन और अन्य, तो इस सब का नाम रख दो, ठीक है। चलिए हो गया एग्जीक्यूटिव पावर अपॉइंटमेंट की, और किसी भी क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र ये क्या कर सकते हैं, घोषित कर सकते हैं। चलिए अगला पावर इनका देखते हैं, विधायी शक्ति, यानी कि लेजिस्लेटिव पावर। लेजिस्लेटिव पावर क्या है वो बताते हैं हम आपको। ये सत्रावसान कर सकते हैं पार्लियामेंट को और डिसॉल्व कर सकते हैं लोकसभा को, यानी कि पार्लियामेंट का सत्र अगर चल रहा है, हालांकि सत्रावसान और विघटन ये सारी चीज हमको पढ़ाना है, मैंने आपको कहा ना कि मैं हर चीज पढ़ाते हुए चलूंगा, इसको लेकर के आप परेशान नहीं होंगे, ठीक है। और अलग से टॉपिक में पढ़ाऊंगा। जो राष्ट्रपति है ना वो अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, और उसके जो पावर पढ़ते हैं ना तो उसके फिर सब टॉपिक निकलते हैं और फिर वहां भी पढ़ना होता है क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन निकल के आता है। तो ये सत्र का सत्रावसान कर सकते हैं, यानी कि जो सेशन चल रहा है उसको आप ये समाप्त भी कर सकते हैं, और लोकसभा को विघटित कर सकते हैं, लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, राष्ट्रपति का ये पावर है। अगला राष्ट्रपति का पावर है कि संयुक्त बैठक बुला सकते हैं, यानी कि ज्वाइंट सिटिंग, और ज्वाइंट सिटिंग की अध्यक्षता कौन करते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान में रखिएगा कि लोकसभा के अध्यक्ष ज्वाइंट सिटिंग की अध्यक्षता करते हैं, और ज्वाइंट सिटिंग कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति। अब ज्वाइंट सिटिंग होता क्या है ये जरा मैं आपको एक बार समझा दूं तो थोड़े अच्छे तरीके से समझिएगा, दोबारा फिर समझाऊंगा मैं, दोबारा फिर समझाऊंगा, इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए। जब भी दो हाउस के बीच में, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा, दो हाउस, जब भी दो हाउस के बीच में गतिरोध हो जाए किसी बिल को लेकर के, मेरी बात समझ लीजिए कि किसी बिल को लेकर के दो हाउस, दो सदन के बीच में गतिरोध हो जाए, और वो दो सदन होगा लोकसभा और राज्यसभा, स्टेट में ये काम नहीं करता है, यानी कि राज्य के विधानमंडल में ये ज्वाइंट सिटिंग वाली बात नहीं होती है। तो ये बात गांठ मान लीजिएगा कि स्टेट में अगर पूछेगा तो ज्वाइंट सिटिंग स्टेट में नहीं होता है, ठीक है ना। तो लोकसभा और राज्यसभा के बीच में अगर किसी बात को लेकर के गतिरोध हो जाए तो राष्ट्रपति को इस बात का अधिकार है कि वो दोनों को एक साथ बैठाए, इसी को ज्वाइंट सिटिंग कहते हैं, दोनों को एक साथ बैठाए और उस सिटिंग का, उस जो दोनों को एक साथ बैठाएंगे उसकी अध्यक्षता करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष, और फिर वहां जो डिसीजन लिया जाता है वो मान्य होता है, फिर उसको लेकर के गतिरोध समाप्त हो जाता है, क्योंकि डिसीजन वहां पर वोटिंग सिस्टम से होता है और वहां पर जो नॉर्मल वोटिंग से जो रिजल्ट सामने में आता है उसको मान करके और चीजों को आगे बढ़ा लिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर बता दूं कि मान के चलो कि अगर किसी बिल पे गतिरोध हो गया तो लोकसभा राज्यसभा को एक साथ बैठा देगा, लोकसभा के अध्यक्ष जो होंगे वो उसकी अध्यक्षता करेंगे और फिर वोटिंग करा देगा। अब मान के चलो कि 100 वोट एक तरफ है और 110 वोट एक तरफ है, एग्जाम्पल बताते हैं, दोनों अगर मिल जाएंगे तो आप जानते हैं पाँच सौ बावन यानी 500, हालांकि 45 हम कह सकते हैं, 545 और 245, तो पाँच दो सात और पैंतालीस पैंतालीस सात सौ नब्बे हो जाएंगे। तो 790 लोगों को एक साथ अगर बैठा दिया जाए, कुछ अब्सेंट रहे और ये सब मिला करके, और फिर वोटिंग हो, तो अगर ज्यादा मेंबर हाँ में है, चाहे वो पास करने के हाँ में है या पास नहीं करने के हाँ में है, तो वही बात माना जाएगा। तो यही पॉइंट है, यहाँ पे ध्यान में आप रखेंगे। तो ज्वाइंट सीटिंग समझ में आ गया, गतिरोध की स्थिति में दोनों हाउस को एक साथ बैठना, और ये बैठाते कौन है? लोकसभा राष्ट्रपति, और अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष। चलिए, 12 सदस्यों को मनोनीत करते हैं राज्यसभा में। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि राज्यसभा में 12 सदस्यों को ये क्या करते हैं? नॉमिनेट करते हैं। कौन? राष्ट्रपति नॉमिनेट। ये 12 मेंबर कौन होते हैं? तो देखो, ये जो बारह बारह मेंबर होते हैं, या तो ये होंगे आपके सामाजिक क्षेत्र से, विज्ञान के क्षेत्र से, कला के क्षेत्र से, साहित्य के क्षेत्र से, खेल जुड़ गया सचिन तेंदुलकर जब से नॉमिनेट हुए हैं तो खेल के क्षेत्र से, यानी कि इन क्षेत्रों से जो बेहतरीन लोग हैं, जिस जो भारत में बहुत ज़्यादा प्रचलित लोग हैं, उनको ये नॉमिनेट करते हैं ट्वेल्व मेंबर को राज्यसभा में, ठीक है। और मिला जुला करके अगर इन क्षेत्रों को अगर आप सही तरीके से बैठाएंगे, हालांकि वहां पे लिखा हुआ है कला साहित्य कला, साहित्य, खेल, विज्ञान। तो अगर आप यहाँ पे इसको बैठाएँगे तो भारत में कोई ऐसा क्षेत्र बाकी नहीं रह जाता है। तो यहाँ पे 12 मेंबर को राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं कौन? राष्ट्रपति राज्यसभा में। अगला पॉइंट यहाँ पर यह है कि दो मेंबर एंग्लो इंडियन यानी कि जो आंग्ल भारतीय सदस्य हैं उसको लोकसभा में नॉमिनेट करते हैं राष्ट्रपति। ध्यान रखिएगा कि एंग्लो इंडियन जो दो एंग्लो इंडियन है सीट वो राष्ट्रपति नॉमिनेट करते हैं लोकसभा के लिए और 12 नॉमिनेट करते हैं राज्यसभा के लिए। ध्यान देने वाली बात यहाँ पे यह है कि लोकसभा का जो एंग्लो इंडियन एंग्लो इंडियन वाला सीट था उसको 104 संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा रिमूव कर दिया गया है। यानी कि अब ये जो है ना एंग्लो इंडियन की सीट को समाप्त कर दिया गया है। तो आपका काम क्या है कि 104 अमेंडमेंट जो है ना भारतीय संविधान का, उसको एक बार खोलना, इंटरनेट से देखना और समझना। 104 में एक और बात आपको मिलेगा, वो क्या मिलेगा कि जो रिजर्वेशन है ए आ, मतलब वर्गों के reservation S C S T O B C जो भी जो रिजर्वेशन मिलते हैं उनको 10 साल के लिए एक्सटेंड किया गया है, मतलब अगले समय के लिए एक्सटेंड किया गया है। तो ये बात भी है। और दूसरा है उसी में 104 अमेंडमेंट में कि एंग्लो इंडियन सीट के रिजर्वेशन को एबोलिश किया गया है। ऐसे ही लिखा हुआ आपको मिलेगा और जरूर मिलेगा। आ, मैंने पढ़ा है अच्छे से, आप भी एक बार पढ़िए। मैं रिको मैं कहता हूं कि आप इंटरनेट से एक सौ संशोधन अधिनियम को जरूर पढ़ें। अब देखिए यहाँ पे एक बात देखिएगा कि अगर मैं आपको बता ही रहा हूं तो आपको पढ़ने की जरूरत क्या है, है क्योंकि पढ़ने से ज्ञान खुलता है और यही चीज की कमी रह गई है हमारे यहाँ कि लोग पढ़ना अब बंद कर दिए हैं। मोबाइल, अरे किताबों को भी पलटो, अखबारों को पलटो, ये बहुत जरूरी चीज़ है। किताबों से मोहब्बत करो, आप पढ़िए। तो पढ़ना हम आपको बता रहे हैं कि आप पढ़िएगा जरूर। 104 अमेंडमेंट एक्ट जो संविधान का है, जिसमें मैं टू एंग्लो इंडियन सीट को रिमूव कर दिया गया है और S C S T O B C वर्गों का जो रिजर्वेशन है उसको क्या कर दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है। इसको एक बार देखिएगा, ठीक है। चलिए अब राष्ट्रपति का अगला पावर है वीटो पावर। हम यहाँ पे इसको अलग से बात करेंगे, एकदम अलग से बात करेंगे। देखो मैंने कहा ना लोकसभा के विघटन, इसको भी अलग से बात करेंगे, वीटो पावर को भी अलग से बात करेंगे। जिसको अलग से बात करना है उसको हम करेंगे, एकदम करेंगे, बिना करे हुए आगे निकलेंगे नहीं, ठीक है। अब आज ना हो पाए अगले वीडियो में, लेकिन करेंगे जरूर। वीटो पावर हो गया, ये अध्यादेश जारी कर सकते हैं यानी कि ऑर्डिनेंस, इसके बारे में बात करेंगे। इसके तो आर्टिकल पूछ लेते हैं अध्यादेश के एक दो तीन, हालांकि मैं इसके बारे में बात करूंगा, इसके बारे में बात करूंगा, इसके आर्टिकल वार्टिकल सब बताएंगे। तो अध्यादेश जारी करते हैं एक। अगला पॉइंट ये है कि ये कुछ आयोग के, जिसमें सीएजी, यूपीएससी, फाइनेंस कमीशन और दूसरे आयोगों के जो रिपोर्ट हैं उसको पार्लियामेंट में रखते हैं, ये इनकी विधायी शक्तियां हैं, यानी कि आयोग की रिपोर्ट को। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कि मान के चलो कि सीएजी की रिपोर्ट को पार्लियामेंट में कौन रखता है, ये क्वेश्चन है मेरे तरफ से। ऑप्शन में रहेगा राज्यपाल, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे ऑप्शन में राष्ट्रपति आप टिक करके आएंगे कि इलेक्शन कमीशन हो जाए या सीएजी हो जाए, इनके रिपोर्टों को पार्लियामेंट में राष्ट्रपति रखते हैं। सीएजी के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन बना है, इसलिए मुझे याद भी है और मैंने आपको क्वेश्चन बनाया भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विधायी शक्ति के बाद अब देखो आ गया वीटो, वीटो आ ही गया, जिसके बारे में बात कर रहे थे वो आ ही गया, तो हम पढ़ा ही लेते हैं। जब आ ही गया तो पढ़ा ही लो, ठीक है। चलिए वीटो पावर, वीटो पावर कितने होते हैं वीटो पावर? तो देखो वीटो पावर भारत में तीन होते हैं, तीन, तीनों वीटो पावर के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे एक एब्सोल्यूट वीटो है, सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो। हम ये तीनों वीटो के बारे में बात करेंगे। Absolute veto, suspensive veto, pocket veto. Hindi English दोनों में लिखा हुआ है, लेकिन एब्सोल्यूट वीटो को हिंदी में मैंने नहीं लिखा है। इसका हिंदी जो है ना आ, मुझे ध्यान में नहीं आ रहा था। आप लोग हिंदी अगर आ रहा है तो आप लोग कमेंट करेंगे। एब्सोल्यूट वीटो का हिंदी और सस्पेंसिव वीटो का हिंदी और पॉकेट वीटो को तो पॉकेट वीटो ही बोलते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो आगे बढ़े, चलिए वीटो पावर के बारे में बात करते हैं राष्ट्रपति के। देखिए एब्सोल्यूट वीटो, सबसे पहला बात हम लोग कर रहे हैं एब्सोल्यूट वीटो। एब्सोल्यूट वीटो क्या होता है वो हम आपको बताते हैं। एब्सोल्यूट वीटो के बारे में बात करेंगे। देखिए अगर कोई बिल, सबसे पहले तो बात समझ लीजिए कि होता क्या है। होता यह है कि कोई भी बिल लोकसभा और राज्यसभा से पास होने के बाद राष्ट्रपति के पास पहुंचता है। मेरी बात को अच्छे से समझिएगा। कोई भी बिल राज्यसभा और लोकसभा से पास होने के बाद कहाँ पहुंचता है? राष्ट्रपति जी के पास पहुंचता है। और राष्ट्रपति जब उस पर सिग्नेचर कर देते हैं तो वो बिल क्या बन जाता है? अधिनियम बन जाता है। ये एग्जाम का क्वेश्चन है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो उसको मैं लिख देता हूँ, हिंदी हिंदी में बोल रहा हूँ, इंग्लिश में लिख देता हूँ, ठीक है। Bill become act, bill become act, ठीक है। बिल जो है ना अधिनियम बन जाता है after the signature of, after the sign of president, ठीक है। राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बाद, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद विधेयक अधिनियम बन जाता है। इसको आप अपने कॉपी में लिख लीजिए, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कई बार, वीवीआई है, इसको ध्यान में आप रखिएगा, ये वीवीआई है, ठीक है। राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बाद विधेयक अधिनियम बन जाता है। अब आगे, अब आगे क्या है कि कोई भी बिल लोकसभा और राज्यसभा से पारित हो गया, ठीक है, कोई भी बिल लोकसभा राज्यसभा से पारित हो गया। अब लोकसभा और राज्यसभा से पारित हो गया तो कहाँ पहुंचा? राष्ट्रपति जी के पास पहुंचा। जब हम बिल पढ़ाएंगे ना तो वहां पर भी इसकी चर्चा थोड़ा सा कर लेंगे। तो वो पहुंचा राष्ट्रपति जी के पास, ठीक है। अब राष्ट्रपति जी क्या करेंगे, तो राष्ट्रपति जी अगर उस पर सिग्नेचर कर दिए तो वो बिल अधिनियम बन गया, हो गया, बात खत्म। लेकिन राष्ट्रपति जी के पास दूसरे पावर भी हैं, और वो दूसरे पावर क्या है? सिग्नेचर ना करने के। तो सिग्नेचर ना करने के पावर कौन कौन से हैं वो जरा मैं आपको बता दूं कि वो सिग्नेचर ना करने के पावर कौन कौन से हैं।
तो सिग्नेचर ना करने के पावर में सबसे पहला पावर है एब्सोल्यूट वीटो। इसको वीटो कहते हैं। जो सिग्नेचर ना करने का पावर है ना, इसको क्या कहते हैं? वीटो लगाना, कि राष्ट्रपति ने वीटो लगा दिया। तो हम देखते हैं कि कौन कौन सा वीटो है। तो सबसे पहले एब्सोल्यूट वीटो। एब्सोल्यूट वीटो में क्या होता है, सब कुछ लिखा हुआ है, मैं बस आपको समझा रहा हूँ। एब्सोल्यूट वीटो में क्या होता है कि बिल राष्ट्रपति जी के पास पहुंचता है और राष्ट्रपति जी उस बिल पे सिग्नेचर नहीं करते हैं और उस बिल को अपने पास रख लेते हैं। ठीक है, राष्ट्रपति जी उस पर सिग्नेचर नहीं कर लेते हैं, नहीं करते हैं। यहाँ पे संसद द्वारा पारित विधेयक पर सहमति रोकने की शक्ति है। ठीक है, विधेयक को अधिनियम नहीं बनता है, सिग्नेचर नहीं करते हैं और वो बिल समाप्त हो जाता है। यानी कि राष्ट्रपति जी उस पर सिग्नेचर नहीं करेंगे और वो बिल क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ये एब्सोल्यूट वीटो है, यानी एब्सोल्यूट नाम से ही समझ में आ रहा है। एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट का मतलब होता है पूरा, पूर्ण रूप से। तो एब्सोल्यूट वीटो यही है कि राष्ट्रपति जी उस पर साइन नहीं करेंगे और वो बिल समाप्त हो जाएगा, एब्सोल्यूट वीटो। ठीक है, हो गया। चलिए अब पॉइंट यहाँ पे यह है कि क्या कभी किसी राष्ट्रपति ने इस वीटो को, क्या किसी राष्ट्रपति ने इस वीटो को एक्सरसाइज किया है? तो बिल्कुल किया है, राष्ट्रपति ने इस वीटो को एक्सरसाइज किया है। वो कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उन्नीस सौ चौवन में इस वीटो का प्रयोग किए थे और उस बिल का नाम था पटियाला और पूर्वी पंजाब राज्य संघ विधेयक, जिसको हम पेप्सू बिल मानते हैं, P E P S U. अगर आपने कभी पढ़ा होगा और पेप्सी बिल का नाम सुना होगा तो उसका पूरा नाम मैं आपको बता दूं और वो एक्सरसाइज किसने किया था वो बात तो मैंने बता दिया। तो पेप्सू बिल का नाम है the Patiala and East Punjab State Union Bill और इस बिल पे राष्ट्रपति जी यानी कि हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी उन्नीस सौ चौवन में साइन करने से मना कर दिए थे और ये बिल समाप्त हो गया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के एक कारणों में ये भी एक कारण था। आगे बढ़े तो एक्सरसाइज सबसे पहले किसने किया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। किसका? वीटो पावर का। कौन से वीटो? एब्सोल्यूट वीटो। आगे बढ़ते हैं, एब्सोल्यूट वीटो का ये पहला एक्सरसाइज है। ये दूसरा एक्सरसाइज जो एब्सोल्यूट वीटो का है वो है कि आर वेंकट रमन ने, ये दूसरा एक्सरसाइज है, आर वेंकट रमन ने सैलरी और allowance pension of member of parliament bill को एब्सोल्यूट वीटो लगा दिया था उन्नीस सौ इक्यानवे में आर वेंकट रमन में रमन ने। तो ये दो बिल ऐसे हैं जिसके ऊपर में चर्चा जो हुआ था, तो उसमें जब राष्ट्रपति जी के पास पहुंचा तो वहां पे एब्सोल्यूट वीटो लगाया गया और बिल समाप्त हो गया।
पहला बिल तो मैंने बता दिया पेप्सू बिल। दूसरा बिल जो था वो था लोकसभा के सदस्यों के वेतन को बढ़ाने को लेकर के या लोकसभा के सदस्यों के वेतन या पेंशन के संदर्भ में बिल था, ठीक है। तो उस समय 1991 में हमारे देश की इकोनॉमी स्थिति बहुत खराब थी और इतनी ज़्यादा खराब थी इकोनॉमी के कंडीशन कि मतलब लगभग कहते हैं कि हम लोग को सोना जो है ना आईएमएफ के यहाँ जमा कराना पड़ा। आईएमएफ ने कुछ शर्तों के साथ हमें पैसा दिया और ये उस समय नरसिम्हा राव, कुछ ही समय के बाद नरसिम्हा राव जो है ना प्रधानमंत्री बने थे, हमारे वित्त मंत्री आ, क्या बोलते हैं मनमोहन सिंह जी थे, दोनों ने उदारवादी की प्रक्रिया अपनाया जिसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बोलते हैं, जहां लिबरलाइजेशन जैसे चीज़ों को लेकर के आया, कैपिटल क्या बोलते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन जैसे चीज़ों को लेकर के उन्होंने आए और वहाँ पे ये चीज़ आगे बढ़ करके हमारे देश की इकोनॉमी को सुधारने का काम किया। तो उस समय 1991 में आर वेंकटरमन साहब ने इस बिल पे सिग्नेचर करने से मना कर दिया था और बिल समाप्त हो गया। तो एब्सोल्यूट वीटो समझ में आ गया। एब्सोल्यूट वीटो का मतलब होता है कि राष्ट्रपति जी के पास बिल जाएगा और राष्ट्रपति जी उस पर सिग्नेचर नहीं करेंगे और बिल समाप्त हो जाएगा। ये एब्सोल्यूट वीटो हो गया। चलिए मैं आपको छोटा सा कुछ मैप तरीके से बना करके भी समझा दूंगा इसको, क्योंकि समझना जरूरी है। सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव वीटो नाम से ही पता चल रहा है सस्पेंड करना, यानी कि रोकना, मतलब उसको वापस करना, सस्पेंड करना, निलंबनकारी इसको बोलते हैं, निलंबनकारी है ना, निलंबन, निलंबन इसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। हिंदी में हालांकि लिखा हुआ है बाकी चीजें, लेकिन इसका हिंदी में आपसे पूछा हूं तो आप एक बार हमें कमेंट करेंगे तीनों वीटो का। पॉकेट वीटो को तो पॉकेट ही बोलते हैं, हिंदी क्या होता है। सस्पेंसिव वीटो ये क्या होता है, इस वीटो में ध्यान रखिएगा। फिर से मैं शुरू करता हूं। बिल जो है ना लोकसभा से पास हुआ, बिल जो है ना राज्यसभा से पास हुआ, दोनों जगह से पास हुआ और बिल कहाँ पहुंचा, राष्ट्रपति जी के पास। अब जब तक राष्ट्रपति जी सिग्नेचर नहीं करेंगे बिल जो है ना एक्ट नहीं बनेगा, यानी अधिनियम नहीं बनेगा। अब बिल राष्ट्रपति जी के पास पहुंचा तो राष्ट्रपति जी के पास क्या अधिकार है वीटो का। पहला एब्सोल्यूट वीटो वो आप पढ़ लिए, दूसरा सस्पेंसिव, इसमें क्या होगा तो राष्ट्रपति जी उस बिल को वापस कर सकते हैं, राष्ट्रपति उस बिल को वापस कर सकते हैं पुनर्विचार के लिए। मतलब कि उनको अगर ये लगे कि इस बिल में कुछ प्रॉब्लम है और उनको अगर लगे कि इस बिल में कुछ ऐसी बातें हैं जो देश, समाज या क्षेत्र या फिर आर्थिक व्यवस्था, संस्कृति, किसी भी तरीके से कुछ कमियां हैं जो कि नहीं लागू होना चाहिए हमारे देश में, तो वो पुनर्विचार के लिए लोकसभा के पास या राज्यसभा के पास, ऐसे कह सकते हैं कि संसद के पास भेज सकते हैं। तो सस्पेंसिव वीटो में क्या होता है, बिल को वापस भेजना पुनर्विचार के लिए। सिंपल बात है। सस्पेंसिव वीटो में क्या होता है, बिल को वापस भेजना पुनर्विचार के लिए, कहां, पार्लियामेंट में। अब क्या होगा, दो तीन बातें यहां से एग्जाम के क्वेश्चन निकलते हैं और दो दो तीनों बातों को मैं यहाँ पे बड़े तरीके से आपके पास रखता हूं। सबसे पहली बात कि अगर मनी बिल की बात हो तो उसको राष्ट्रपति वापस नहीं कर सकते हैं, राष्ट्रपति मनी बिल को वापस नहीं कर सकते हैं, धन विधेयक को वापस नहीं कर सकते हैं, धन विधेयक को उनको साइन करना ही होगा। क्यों? क्योंकि धन विधेयक उनके सहमति के बाद ही लोकसभा में लाया जाता है। और ये एग्जाम का क्वेश्चन है कि धन विधेयक कहाँ लाया जाता है, लोकसभा में, किसके सहमति से, राष्ट्रपति जी के सहमति से।
तो धन विधेयक को राष्ट्रपति जी वापस नहीं कर सकते हैं, पहला पॉइंट ये है, ठीक है। धन विधेयक अब कौन तय करता है कि ये धन विधेयक है, तो लोकसभा के अध्यक्ष तय करते हैं। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। हालांकि हर चीज मैं अभी बता दूं तो फिर आगे चल करके आपको दिक्कत होगा, तो मैं समेट रहा हूं चीजों को। तो धन विधेयक को लोग राष्ट्रपति वापस नहीं कर सकते हैं, बाकी विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस कर सकते हैं। हो गया, समझ में आ गया, पक्का? आगे बढ़े, चलिए अब अगला स्टेप यह है कि अगर किसी विधेयक को, बात को बड़े गौर से समझना, अगर किसी विधेयक को राष्ट्रपति पार्लियामेंट में वापस भेजते हैं तो अगर पार्लियामेंट उस विधेयक को फिर से पास करके और फिर से राष्ट्रपति जी के पास अगर भेज दे तो राष्ट्रपति जी के पास इस बात का जो वीटो पावर है वो समाप्त हो जाता है। वो वहां पे सिग्नेचर करेंगे करेंगे, मतलब कि वो बाध्य हो जाते हैं टू साइन ओवर इट. मेरी बात को ध्यान से रखिएगा कि अगर कोई बिल राष्ट्रपति जी पुनर्विचार के लिए पार्लियामेंट में भेजते हैं और पार्लियामेंट फिर से उस बिल को पास करके राष्ट्रपति जी के पास भेज दे तो यहाँ पे राष्ट्रपति जी सिग्नेचर करने के लिए बाध्य होते हैं, एकदम बाध्य होते हैं, वो सिग्नेचर करेंगे करेंगे, यहाँ पे फिर कोई वीटो पावर नहीं चलेगा। हो गया ना। अब इसमें एक और बात आता है, आप पूछ सकते हैं कि सर क्या उस बिल में अमेंडमेंट करके पास करेगा? तो यह तय करना पार्लियामेंट का काम है कि वो अमेंडमेंट के साथ पास करेगा दोबारा में या बिना अमेंडमेंट के साथ पास करेगा। दोबारा की बात कर रहे हैं, तो अगर अमेंडमेंट के साथ पास करे या बिना अमेंडमेंट के साथ पास करे कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोबारा सिर्फ पास हो जाना चाहिए और राष्ट्रपति तक पहुंच जाना चाहिए। राष्ट्रपति जी उस पर सिग्नेचर करेंगे करेंगे, क्योंकि वहां पे वो बाध्य हो जाते हैं। और यही सारी बात हमने यहाँ पे आपको लिखा है। क्या लिखा है? संसद के पुनर्विचार के लिए विधेयक को वापस करना सस्पेंसिव वीटो है। अगर विधेयक दोबारा संसद से पारित होकर राष्ट्रपति के पास जाता है संशोधन के साथ या बिना संशोधन के, मैंने दोनों बात बताया, तो इस पर सहमति देने के लिए राष्ट्रपति क्या है, बाध्य है। यहां पे मैंने लिख दिया it is obligatory for the president to give his assent to the bill. ये बात हमने आपको बता दिया हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है ना। और ये भी बात मैंने बताया कि धन विधेयक के मामले में राष्ट्रपति के पास वीटो पावर नहीं होता है, ये बात भी हमने आपको बता दिया। तो ये क्या है हमारा सस्पेंसिव वीटो है, यानी कि निलंबनकारी क्या है, वीटो है। तो दो वीटो हमने आपको बता दिया। अब आगे बात करते हैं तीसरे वीटो के बारे में, ध्यान से बड़े गौर से समझिएगा। तीसरा वीटो की बात करते हैं और फिर से वही चीज शुरू करते हैं। क्या चीज शुरू करेंगे कि बिल को लोकसभा और राज्यसभा से पारित कर दिया गया, बिल राष्ट्रपति जी के पास पहुंच गया, राष्ट्रपति जी उस पर सिग्नेचर कर देंगे तो वो अधिनियम बन जाएगा। अगर सिग्नेचर नहीं करते हैं तो एब्सोल्यूट वीटो लगा सकते हैं, बिल समाप्त हो जाएगा।
सस्पेंसिव वीटो लगा सकते हैं, बिल पुनर्विचार के लिए संसद के पास आ जाएगा। पॉकेट वीटो लगा सकते हैं। पॉकेट वीटो में क्या होता है कि इसमें राष्ट्रपति सिग्नेचर नहीं करते हैं, इसमें राष्ट्रपति सिग्नेचर नहीं करते हैं, एक बात। दूसरे बात, वापस भी नहीं करते हैं, दो बातें। तीसरी बात, बिल समाप्त भी नहीं होता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, नहीं अगर बिल समाप्त हो जाता तो पॉकेट वीटो और एब्सोल्यूट वीटो में अंतर ही क्या रह जाता। मेरी बात समझ में आ रहा है ना? तो कुछ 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 कंफ्यूजन्स होते हैं जरूर टीचर्स के भी मन में, तो उसको मैं थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करता हूँ कि इसमें बिल बिल पे राष्ट्रपति सिग्नेचर नहीं करते हैं, राष्ट्रपति वापस भी नहीं करते हैं और ये बिल समाप्त भी नहीं होता है। तो क्या होता है, तो अनलिमिटेड टाइम के लिए, यानी कि समय निर्धारित नहीं किया गया है, अनलिमिटेड टाइम के लिए राष्ट्रपति इस बिल को अपने पास रख लेते हैं और वो बिल अपने पास ही रखे रहते हैं। कितने समय के लिए? तो राष्ट्रपति जी के लिए कोई समय निर्धारित नहीं किया गया है आपके कॉन्स्टिट्यूशन में, आपके संविधान में। और ये बात एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है हायर लेवल के एग्जामिनेशन में कि राष्ट्रपति जी के लिए कि समय का निर्धारण किया गया है कि नहीं, तो राष्ट्रपति जी के लिए समय का निर्धारण नहीं किया गया है। तो अगर वो समय का निर्धारण नहीं किया गया है तो कितने भी समय के लिए अपने पास रख सकते हैं। अच्छा, अब आप बोलेंगे कि सर बीच में राष्ट्रपति बदल गया तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऊपर में जो बदलते हैं ना वो व्यक्ति बदलते हैं, राष्ट्रपति का पद तो रहता है ना। मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, व्यक्ति का बदलाव होता है, समझ गए ना, पद वही रहता है, ठीक है। हमारा शरीर बदलता है, आत्मा रहते हैं, जैसे कि आध्यात्मिक रूप से बात करते हैं कभी-कभी कोई, तो राष्ट्रपति का पद रहेगा, तो जो कोई भी राष्ट्रपति रहेगा तो अब क्या होगा, अगर वहां पे बिल पहुंचा अनलिमिटेड टाइम के लिए राष्ट्रपति अपने पास रखे, नीचे सरकार भी बदल सकता है, ऊपर राष्ट्रपति बदल सकता है, लेकिन सरकार के सुझाव पर राष्ट्रपति काम करेंगे। अगर सरकार ने कहा कि नहीं इस बिल को हम निरस्त करते हैं संसद के मामले पे ही, कोई दूसरी सरकार आकर के, तो फिर वो बिल समाप्त हो जाता है, तो फिर अपने आप हो जाता है, और नहीं तो राष्ट्रपति अपने पास रख सकते हैं। तो पॉकेट वीटो में क्या होता है, ना तो राष्ट्रपति सहमति देंगे ना वापस करेंगे, अपने पास रख लेंगे for the unlimited time of period. यही बात मैंने इसमें लिखा कि राष्ट्रपति ना तो विधेयक पर सहमति देते हैं ना ही वापस करता है, इसे असीमित समय तक अपने पास रख लेते हैं। सिंपल, ठीक है, यही बात मैंने आपको बताया, ये बात लिखा। अब कब एक्सरसाइज किया गया है, तो यहाँ पर देखिए, ये एक्सरसाइज किया गया 1986 में ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा। जैल सिंह हमारे देश के राष्ट्रपति थे, उनके द्वारा, और बिल का नाम था भारतीय डाकघर संशोधन बिल। अब जब ये बिल गया राष्ट्रपति जी के पास, तो राष्ट्रपति जी इस पे पॉकेट वीटो लगा दिया और अपने पास रख लिए। फिर सरकार बदल गई और जब नई सरकार आई तो उन्होंने इस बिल को वापस ले लिया कि नहीं ये बिल नहीं होगा, तो बिल समाप्त हो गया। ठीक है, ठीक उसी तरीके से चलिए हाँ, एक बात जो लिखा हुआ है, जो एग्जाम का क्वेश्चन है, यहाँ पे लिखा हुआ है, जो मैं पढ़ाऊँ अभी तो मैं आपको बता रहा हूँ, वो ये लिखा हुआ है कि संविधान संशोधन विधेयक पे राष्ट्रपति जी कोई वीटो नहीं लगा सकते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, संविधान संशोधन विधेयक पे राष्ट्रपति जी वीटो पावर नहीं लगा सकते हैं, धन विधेयक को वापस नहीं कर सकते हैं, संविधान संशोधन अधिनियम पर कोई वीटो पावर नहीं लगेगा। ये बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है, तो इसको प्लीज आप कॉपी लिख लीजिएगा। और जो बिल बिल इतना हम लोग कर रहे हैं ना, उस बिल को हम पढ़ाएंगे, एकदम पढ़ाएंगे, जरूर पढ़ाएंगे, ठीक है। आज का समय नहीं मिला, दूसरे लेक्चर में पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे बिल को और अच्छे से पढ़ाएंगे, आपको एकदम खोपड़िया में चला जाएगा। चलिए ठीक है, तो वीटो पावर के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया, तो तीन वीटो था, तीनों के बारे में हमने बात कर लिया। अब थोड़ा सा मैं आपको तीनों वीटो को रिवाइज कराता हूं, बड़े ध्यान से आप समझिएगा। देखिए, यह है आपका राज्यसभा, ठीक है, और यह है आपका लोकसभा, ठीक है ना, और यह है आपका प्रेसिडेंट। मेरी बात को ध्यान से अच्छे से समझिएगा, तीनों वीटो पावर को मैं अच्छे से रिवाइज कर रहा हूं। जब तक तुमको हम खोपड़िया में नहीं बैठा देंगे तब तक तुमको हम छोड़ेंगे नहीं, इस बात को याद रखना, ठीक है, हमारे क्लास में अगर बैठे हो तो, ठीक है। देखो, राज्यसभा से वीटो पावर, राज्यसभा से बिल गया कहाँ, सॉरी, राज्यसभा और लोकसभा दोनों आपस में इस कोई बिल को क्या कर लिया, पास कर लिया, बना लिया, पास कर लिया, ठीक है, राज्यसभा लोकसभा। और उसके बाद कहाँ भेजा इस बिल को, प्रेसिडेंट के पास, है ना, ये बिल है और अभी अधिनियम नहीं बना है, तो बिल कहाँ गया, प्रेसिडेंट के पास। अब पहला बात यह है कि अगर प्रेसिडेंट साइन कर दे, पहला बात है, बात है कि अगर प्रेसिडेंट साइन बन गए कर दिए तो बिल क्या बन जाएगा, बिल बन जाएगा एक्ट, बिल बन जाएगा क्या, एक्ट। ये पहला केस होता है। अगला केस क्या होता है कि अगर प्रेसिडेंट साइन ना करे तो साइन ना करने के केस में हो जाता है वीटो, कि मतलब राष्ट्रपति ने वीटो लगा दिया, तो वीटो कैसे लगेगा, तो पहला वीटो है एब्सोल्यूट, पहला वीटो क्या है, एब्सोल्यूट। इसमें क्या होगा कि बिल को, इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें क्या होगा कि बिल को राष्ट्रपति साइन नहीं करेंगे और बिल समाप्त हो जाएगा, यानी कि बिल एंड्स, एक्ट नहीं बनेगा, साइन ही नहीं किया, एक्ट कैसे बनेगा, यानी कि लोकसभा राज्यसभा पास किया, राष्ट्रपति के पास गया और राष्ट्रपति ने एब्सोल्यूट वीटो लगा दिया, बिल खत्म। उसके बाद क्या, सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव खोपड़िया में रख लेना, अगर इतना बात करने के बाद भी अगर ना ध्यान में आए और ना याद रहा आपको एग्जाम तक, या फिर आपको याद ना रहा, तो फिर मेरी दोष नहीं है, फिर अपने दिमाग को चेक करवाओ, ठीक है। सस्पेंसिव वीटो, सस्पेंसिव वीटो में क्या होता है, बिल जो है ना राष्ट्रपति के पास गया, लोकसभा राज्यसभा से पास होकर के राष्ट्रपति जी के पास गया, राष्ट्रपति जी के पास गया, सस्पेंसिव वीटो में राष्ट्रपति जी क्या करेंगे, बिल को रिटर्न कर, कर देंगे, return the bill, return the bill, कि कहां रिटर्न करेंगे, पार्लियामेंट में। अच्छा ठीक है, money bill can not be return, ठीक है, money bill कैंट बी रिटर्न, ठीक है, रिटर्न, मनी बिल को रिटर्न नहीं कर सकते हैं, ये बात आपको बता दिया। और तीसरी बात क्या बताया कि अगर रिटर्न बिल फिर से आ गया तो फिर वो बाध्य होंगे क्या करने के लिए, सिग्नेचर करने के लिए, ये बात हमने आपको बता दिया। तीसरा वीटो, यानी कि यहाँ पे हम बात करते हैं, फिर से राज्यसभा लोकसभा से बिल पास किया, राष्ट्रपति जी के पास गया और राष्ट्रपति जी इस बार पॉकेट वीटो लगा दिए। पॉकेट वीटो, पॉकेट वीटो में क्या होगा ये बात देखिए, तो ना तो सिग्नेचर करेंगे और ना ही उसको रिटर्न करेंगे, बल्कि अपने पास अनलिमिटेड समय के लिए क्या करेंगे, रख लेंगे। तो keep keep the bill himself himself for unlimited time, unlimited time of या अनलिमिटेड टाइम करके छोड़ देते हैं। तो ये तीन वीटो हो गया, साइन करेगा तो क्या बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा बिल, सिंपल। तो ये हमारा वीटो पावर है, ठीक है। अब तो समझ गए होगे तुम, एकदम समझ गए होगे, ध्यान से देखना है ना पॉइंट को। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पॉकेट वीटो की बात हम लोगों ने वीटो पावर के बारे में बात कर लिया। वीटो पावर के बाद अब हम लोग बात करते हैं फाइनेंशियल पावर, यानी कि वित्तीय शक्ति। अध्यादेश को हम बात करेंगे, अभी तुरंत बात करेंगे, सब बात करके जाएंगे, आप परेशान ना हो, ठीक है। वित्तीय शक्ति की बात हम लोग करेंगे, फाइनेंशियल पावर। फाइनेंशियल पावर में ध्यान रखिएगा कि क्या-क्या होता है। तो धन विधेयक राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति से ही संसद में पेश किया जा सकता है। संसद के जगह लोकसभा लिखना ज्यादा बेहतर है, इसलिए मैंने लोकसभा को ब्रैकेट में कर दिया है। यानी कि धन विधेयक को राष्ट्रपति के पूर्व अनुमति से ही लोकसभा में लाया जा सकता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में सैकड़ों हजारों बार अलग-अलग तरीके के एग्जामिनेशन में पूछे हैं। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि किसी भी एग्जामिनेशन में चले जाइए, आपको हर जगह के लिए रेलिवेंट टॉपिक है जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है ना। चलिए आगे, अगला पॉइंट है कि वार्षिक वित्तीय विवरण। अब वार्षिक वित्तीय विवरण जिसको आप बजट बोलते हैं, यहाँ पे मैंने लिख दिया है बजट, उसको कहाँ पार्लियामेंट में रखवाते हैं, यानी पार्लियामेंट में पेश करते हैं। तो ये राष्ट्रपति का काम है कि वो बजट को राष्ट्रपति जो है ना पार्लियामेंट में पेश करे। अब पार्लियामेंट में पेश करने के लिए उनके पास वित्त मंत्री है। देखो ये राष्ट्रपति जो है ना एक तरीके का हमारे देश का राजा है, और ये मंत्री मंत्री है ना उनके सलाहकार है। उनको कहते हैं कि तुम ये काम करो, तुमको वो काम करो, तुम वो काम करो। सच्चाई बात तो ये है, लेकिन मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशनल बातें हैं वो ये है, लेकिन सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि मंत्रिपरिषद के सलाह पर राष्ट्रपति काम करते हैं। दोनों में अंतर है, इस बात को समझिएगा। संवैधानिक रूप से राष्ट्रपति का पावर और वास्तविक रूप से राष्ट्रपति के पावर में अंतर होता है। संवैधानिक रूप से तो हम उनकी पावर को पढ़ रहे हैं, एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करके, एग्जाम सॉल्व करके आप अधिकारी बन सकते हैं, आप, आप जिस भी एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं उस तैयार एग्जाम को निकाल सकते हैं। लेकिन वास्तविक रूप से क्या है, राष्ट्रपति जो है ना प्रधानमंत्री का शकल देखते रहता है, अब क्या आदेश दोगे भैया, अब क्या आदेश दोगे, बताओ बताओ बताओ, आदेश दो, मतलब कि वो नाम मात्र के प्रधान होते हैं राष्ट्रपति। चलिए, तो बजट को कहाँ रखते हैं?
पार्लियामेंट में रखते हैं। चलिए ठीक है। अनुदान यानी कि जो भी ग्रांट है वो राष्ट्रपति के सिफारिश के बिना नहीं की जा सकती है। तो ये भी एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है कि जो ग्रांट है, अनुदान है, अनुदान की मांगे वो किसके सिफारिश से पूरित होती है या पूरा होता है, तो राष्ट्रपति के सिफारिश यानी राष्ट्रपति के अनुमति के बाद ही ये अनुदान की मांगे पूरी की जाती है। चलिए ठीक है। एक भारत के आकस्मिक निधि से वो भुगतान कर सकते हैं, आकस्मिक निधि से, भारत के आकस्मिक निधि से भुगतान कर सकते हैं राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के सिग्नेचर, राष्ट्रपति की सहमति से ही आकस्मिक निधि से पैसा निकाला जा सकता है। पॉइंट को समझिएगा, एक बात ध्यान रखिएगा, मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ पे एक बात मैं बताता हूँ, एक बात आपको बताता है। भारत की बताना है, भारत की आकस्मिक निधि में 500 करोड़ रुपए हुआ करता था, जो कि अभी नए संशोधन से उस रुपए को बढ़ा दिया गया है। तो अब आपको यह बताना है कि भारत की आकस्मिक निधि में कितने पैसे अब हो गए हैं। क्वेश्चन आपके लिए है कि भारत की आकस्मिक निधि में कितने पैसे अब हो गए हैं। अब आप जैसे भी इस इंफॉर्मेशन को निकाल करके कमेंट कीजिए, ये आपका current affairs का क्वेश्चन है जो मैंने आपको बता दिया। चलिए, प्रत्येक पांच वर्ष पे वित्त आयोग का गठन करते हैं, फाइनेंस कमीशन का गठन करते हैं। यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा कि फाइनेंस कमीशन हालांकि अलग से हमें पढ़ना भी है, लेकिन फाइनेंस कमीशन बड़ा काम का चीज है, ये बात याद रखिएगा। हर पांच वर्ष पे फाइनेंस कमीशन का गठन होता है और ये काम का चीज मैंने इसलिए कहा क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं उनके अध्यक्ष को लेकर के। तो अभी जो फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष है वो है एन के सिंह, एन के सिंह है अभी फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष, बात याद रखिएगा। अब आपको क्या बताना है कि अभी जो फाइनेंस कमीशन है वो कैमा है, मतलब कौन सा सा है, ठीक है। बाकी जब फाइनेंस कमीशन का क्लास हम बताएंगे तब हम आपको तेरहवा, अभी नहीं बताऊंगा, अभी नहीं बताऊंगा कैमा है। तो जितने भी फाइनेंस कमीशन है आगे पीछे मैंने मैं मुझे लिस्ट बना देना है मेरे को, और आपको बताना है क्योंकि एग्जाम का वहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। आपको ये बताना है कि अभी का जो फाइनेंस कमीशन एन के सिंह है, जो मैंने नाम बता दिया, वो कितने नंबर का फाइनेंस कमीशन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है कई बार ही, आगे भी बनेगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा क्योंकि फाइनेंस कमीशन काम का चीज़ है, जैसा मैंने बताया, तो वो एग्जाम के लिए काम का चीज़ है, भारत के लिए तो काम का चीज़ है ही, क्योंकि वो रिकमेंड करते हैं कि किस राज्य को कितना पैसा होना चाहिए, पैसे के बंटवारा के बारे में बात करते हैं, तो उसके लिए तो काम की चीज़ भारत के लिए है ही। चलिए अब न्यायिक शक्ति की बात करते हैं, यानी कि राष्ट्रपति के जो जुडिशियल पावर है उसके बारे में बात करते हैं। राष्ट्रपति के जुडिशियल पावर के बारे में हम लोग बात करेंगे, न्यायिक शक्ति के बारे में। तो देख लीजिए कि राष्ट्रपति जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीश और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। वही बात में लिखे अपॉइंट्स जजेस of Supreme Court and High Court. यहाँ पे देखिएगा एक पॉइंट की बात जब किए थे तो वहां पे मैंने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के बारे में नहीं बताया था। मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश है या मुख्य न्यायाधीश है उसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। मेरी बात ध्यान में रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों के न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। और हटाने का काम भी इनका ही है, लेकिन उनका एक प्रक्रिया भी है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन एक शब्द में पूछे कि हटाता कौन है तो आपको टिक करना होगा राष्ट्रपति। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, जितने भी संवैधानिक पद पे नियुक्त किए जाते हैं राष्ट्रपति जी के द्वारा, राष्ट्रपति जी के द्वारा जितने भी, उनको हटाया भी राष्ट्रपति जी के द्वारा ही जाता है। ये एक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कॉमन बात है, ऑलमोस्ट, कहीं कोई अलग हो जाए तो अलग बात है, ऑलमोस्ट कॉमन बात है कि जो भी संवैधानिक पद पर राष्ट्रपति जी नियुक्त करेंगे उस संवैधानिक पद पर राष्ट्र उसको हटाएंगे राष्ट्रपति जी ही, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो हटाना और नियुक्त करना को लेकर के अलग से रट्टा मारने की जरूरत आपको नहीं है, ये बस एक कंसेप्चुअल बातें हैं जिसको आपको समझना होगा, ठीक है ना। अगर गवर्नर को नियुक्त राष्ट्रपति जी करते हैं तो जो कि एक फोन पे वो हट जाते हैं, अपना बुढ़िया भीतर बांध लेते हैं, उनके लिए कोई प्रोसेस नहीं है। लेकिन जब हटाने की बात करता है तो रिमूवल बाय प्रेसिडेंट ही होता है, राष्ट्रपति ही हटाते हैं। ठीक उसी तरीके से चीफ जस्टिस की बात हो जाती है, ठीक उसी तरीके से सीएजी और दूसरे लोगों की भी बात हो जाती है यहाँ पे। चलिए ठीक है, पार्डन पावर की बात करते हैं। अच्छा हाँ, यहाँ पे एक और बात है जो कि बताना था, वो ये होता है कि ज़रूरत पड़ने पे, यानी कि अगर राष्ट्रपति जी को ज़रूरत है, हालांकि ये बात मैं सुप्रीम कोर्ट के साथ ही बताऊंगा क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का पावर है, ज़रूरत पड़ने पे वो सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकते हैं, सलाह। अच्छा यहाँ पे एक मज़ेदार बात है, जानते हैं क्या है कि अगर सुप्रीम कोर्ट से सलाह राष्ट्रपति मांग, मांग, मांगते हैं ना, तो पहली बार में सुप्रीम कोर्ट मना कर सकते हैं। मतलब देखिए कितनी बड़ी बात है और सुप्रीम कोर्ट का कितना बड़ा हिम्मत है कि राष्ट्रपति को मना कर रहा है सलाह देने से, पहली बार में, सिर्फ एक ही बार। लेकिन अगर दोबारा सलाह मांगे तो फिर सलाह देगा नहीं, दौड़ते हुए आएगा, मतलब गाड़ी का भी इंतजार नहीं करेगा, दौड़ते हुए आएगा, ना ना भैया सलाह ले लो, सलाह ले लो, सलाह ले लो। मतलब पहली बार में वो मना कर सकता है, मतलब इतना पावर सुप्रीम कोर्ट को दिया है हमारे संविधान ने। चलो अच्छा है, कुछ चीज़ें क्या बोलते हैं, रहना चाहिए, एटीट्यूड उनके भी बने रहने चाहिए सुप्रीम कोर्ट के भी। पार्डन पावर की बात करते हैं, यानी कि आर्टिकल 72 है पार्डन पावर, क्षमा करने की शक्ति, किसके? राष्ट्रपति की। क्षमा करने की शक्ति, क्षमा करने की शक्ति किसके? राष्ट्रपति के। आर्टिकल क्या है? 72। रट्टा मार लेना, कॉपी में लिख लेना, किसी भी तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन आया है, वीवीआई है कि किस आर्टिकल के द्वारा क्षमा करने की शक्ति है, किनकी? राष्ट्रपति की। इंग्लिश में बोलते हैं पार्डन पावर, पार्डन पावर, ठीक है। अब जरा देखते हैं कि कौन-कौन सा पार्डन है राष्ट्रपति जी का, तो एक बार देख लेते हैं। हालांकि इतना इससे क्वेश्चन बड़ा मुश्किल मैंने तो सॉल्व नहीं किया एग्जाम में, एक आध बार ही सॉल्व किया है, ठीक है, लेकिन हो सकता है क्वेश्चन आए और आता भी है। अब चूंकि एक आध बारी मैंने सॉल्व किया है, एक दो बारी तो जरूर आया होगा तभी सॉल्व किए हैं, ठीक है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपको दिख भी जाएगा, ठीक है, अगर सॉल्व करेंगे तो। हाँ, मैं हमेशा कहता हूँ, ये आज के लेक्चर में नहीं कहा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से बड़ा कुछ नहीं होता है। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगाते हैं ना तो उससे बड़ा कुछ होता ही नहीं है, इस बात को आप मान लीजिए। उससे बड़ा कोई टीचर नहीं है, उससे बड़ा कोई सलाहकार आपका नहीं है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपका मार्गदर्शक है, आपका सलाहकार है, ये बात आप समझ लीजिएगा, क्योंकि वो आपको बता देगा कि क्या पढ़ना है, वो आपको बता देगा कि किस टॉपिक से कैसा क्वेश्चन आया है, वो बता देगा कि किस टॉपिक में कितना दम है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इसलिए मैं हमेशा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को मानता हूं, लगाया भी हूं, हर कोई लगाता है, हर जितने भी लोगों से बात करेंगे सब previous year question paper recommend करेंगे। कोई एक ऐसा नहीं है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मना करेगा। अगर वो मना कर रहा है तो आपसे झूठ बोल रहा है, उसकी बात मत मानिएगा, एकदम काट दीजिएगा कि तुम गलत बोल रहे हो। चलो ठीक है, पार्डन की बात कर रहे हैं, यानी कि क्षमा करने की बात कर रहे हैं, तो it absolve the convict from all sentence, punishment and disqualification, यानी कि वो मतलब मैं सिंपल तरीके से बताता हूँ, ठीक है, ये पढ़ पढ़ के तो आप लिख सकते हैं और मैं मैं पढ़ के ही मुझे समझा लेने दीजिए, ठीक है। चलिए, सबसे पहला कौन है? पार्डन है। पार्डन का मतलब क्षमा। क्षमा करने का मतलब यह है कि जो दोषी है उसको सभी तरीके की गलतियों को माफ कर सकते हैं, सभी दंड को मुक्त कर दिया जाता है, सभी दंड सजा से मुक्त कर दिया जाता है दोषी को। और इसका नाम क्या है? पार्डन, यानी कि राष्ट्रपति जी के पास शक्ति है कि सभी दंड से दोषी को मुक्त कर दिया जाए, मुक्त कर सकते हैं, including capital punishment. Capital punishment को डेथ सेंटेंस भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। कैपिटल पनिशमेंट इसको मृत्यु दंड बोलते हैं या डेथ सेंटेंस बोलते हैं, ठीक है, कैपिटल पनिशमेंट को। और कैपिटल पनिशमेंट बहुत सारे देशों में बैंड है, बहुत सारे देशों ने कैपिटल पनिशमेंट को मना किया, हमारे देश में बैन नहीं है, ठीक है। तो वो सभी तरीके के जो गलतियां हैं उसे वो क्षमा कर सकते हैं। दूसरा, दूसरा क्या है? लघुकरण, यानी कि दंड के स्वरूप को बदल के कम कर सकते हैं। दंड के स्वरूप यानी कि पनिशमेंट का जो स्वरूप है वो बदल देगा। स्वरूप बदलने का मतलब क्या है कि अगर किसी को सजा मिला है कठोर, कि कठोर सजा मिला है, तो उसको वो हल्का सजा कर सकते हैं, हल्का सजा। यानी कि बड़े ध्यान से समझिएगा, लघुकरण की बात है, कम्यूटेशन की बात है। यानी कि अगर आपको मिला है कि तुमको पत्थर तोड़ने की सजा है, तो राष्ट्रपति जी माफी में ये कह सकते हैं कि तुम पत्थर नहीं तोड़ना, तुम फूल में पानी दे देना। तो ये भी एक तरीके की सजा में क्या है, परिवर्तन है, जिसको कहा जाता है लघुकरण, यानी कि आपका सजा जो कठोर था उसको आसान बना दिया गया है। ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं कम्यूटेशन, लघुकरण। पहले वाले को बोलते हैं पार्डन, दूसरे वाले को बोलते हैं कम्यूटेशन, लघुकरण। तीसरा पॉइंट देखिए, रिमिशन, यानी कि परिहार। रिमिशन क्या कहता है कि दंड की प्रकृति चेंज नहीं होगा, बल्कि दंड का जो टेन्योर है वो चेंज हो जाएगा। इसका क्या मतलब है? मतलब यह है कि मैंने आपको पहले समझाया कि आपको कठोर सजा था, कम्यूटेशन में कठोर सजा था, अब उसको हल्का कर दिया गया, पत्थर तोड़ने की जगह फूल में पानी दे दो। दूसरा क्या कहता है कि नहीं, तुमको पत्थर ही तोड़ना है, लेकिन पत्थर तोड़ने का जो पांच साल का सजा मिला था ना, और उसको घटा के हम दो साल कर देते हैं। तो दूसरे वाले में क्या है कि प्रकृति चेंज नहीं हुई, यानी पत्थर तो तुमको तोड़ना ही है, बस पीरियड चेंज हो गया, यानी पांच साल को क्या कर दिया, दो साल कर दिया। तो ये हो गया परिहार, यानी कि दंड की प्रकृति में परिवर्तन किए बिना अवधि को कम करना, और वो क्या था, दंड की प्रकृति को ही बदल देना, यानी कि उसको कम करना। तीसरा है विराम, यानी कि रेस्पाइट।
मतलब कि विशेष परिस्थिति में सजा को कम करना, विशेष परिस्थिति में। अब विशेष परिस्थिति क्या है, तो विशेष परिस्थिति जैसे महिलाओं को लेकर के अगर कोई प्रेग्नेंट महिला है तो उनकी सजा को कम कर सकता है, कोई हेल्थ इशू है तो उसके आधार पर सजा को कम कर सकते हैं, किस कोई और इशू है, कोई बहुत अच्छा काम किया, कभी कभी आप सुनते हैं कि जेल में रहते उन्होंने इतना अच्छा काम किया कि उनकी सजा को जो है ना दो महीने के लिए कम कर दिया गया एक इनाम के तौर, तो ये भी हो सकता है। तो राष्ट्रपति जी, हालांकि ये आपने सुना है, ये राष्ट्रपति का भी अधिकार है, वो राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं अगर उनके पास जाकर के क्षमा याचना मांगा जाए तो। तो क्षमा याचना में क्या होगा, विशेष परिस्थिति में भी आपकी सजा कम हो सकती है। तो विशेष परिस्थिति आपको दिखाना होगा, जैसे कि मैंने एक एग्जाम्पल दिया, प्रेग्नेंट लेडी का एक एग्जाम्पल दिया, आपके एग्जाम्पल में प्रेग्नेंट लेडी हर किताब में मिल जाएगा। चलो ठीक है, आगे रिप्राइव यानी कि प्रविलंबन। प्रविलंबन क्या होता है कि दंड पे टेम्प्रोरी रूप से रोक लगाना, टेम्प्रोरी अस्थायी रूप से, मतलब कि राष्ट्रपति कहेंगे कि अभी इसको दंड मत दो, अभी इसको दंड मत दो, इसको थोड़ा सा रोक लगाओ, इसको अपने पक्ष में कुछ कहने का मौका दो। ये राष्ट्रपति अगर कहते हैं, हालांकि जज कहेगा तो वो तो चलेगा, हम क्षमा की बात करते हैं, राष्ट्रपति तक जब पहुंचता है तो राष्ट्रपति जब ये कहते हैं तो उस पर कुछ समय के लिए विराम लगाया जा सकता है, लगा सकते हैं राष्ट्रपति, ये उनका आ, क्या बोलते हैं, अधिकार है। तो हमने राष्ट्रपति के क्षमा करने का अधिकार में क्या क्या देखा, सबसे पहला देखा कि वो किसी भी प्रकार की गलती को क्या कर सकते हैं, माफ कर सकते हैं। दूसरे वाले में हमने क्या कहा कि दंड की प्रकृति को बदल सकते हैं, यानी कि कठोर सजा को साधारण सजा में चेंज कर सकते हैं। तीसरा में क्या देखा कि पीरियड को चेंज कर सकते हैं, यानी कि पांच साल के बदले वो दो साल जो समय है ना उसको कम कर सकते हैं। चौथे में हमने क्या कहा कि विशेष परिस्थिति में सजा को कम करना, एग्जाम्पल हमने आपको दिया। पांचवें में क्या कह सकते हैं कि दंड पे अस्थायी रूप से, यानी कि टेम्पोरली जो है ना वो कह सकते हैं कि अभी रोक लगा दो, यहाँ पे अस्थायी रूप से लगाना, विशेषकर मृत्यु दंड की यहाँ पे बात हमने आपको किया है। ये बात समझ में आ गया। इसी पार्डन पावर में क्षमा करने में राष्ट्रपति जी के पास अधिकार है कि जो कोर्ट मार्शल है या आर्मी का जो पनिशमेंट है उसको भी राष्ट्रपति इन आधारों पे कर सकते हैं, क्षमा कर सकते हैं, उन पे कम कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो राष्ट्रपति कोर्ट मार्शल को भी यानी कि आर्मी के पनिशमेंट को भी क्या कर सकता है, अंडरस्टैंड, मतलब उनके क्षमता के अंदर है। लेकिन जब बात करते हैं हम राज्यपाल का, हालांकि राज्यपाल अभी हम पढ़ नहीं रहे हैं, राज्यपाल पढ़ाएंगे तो उस समय फिर से बताऊंगा। जगह हम बात करते हैं राज्यपाल का, तो राज्यपाल के पास मृत्यु दंड को क्षमा करने का कोई अधिकार नहीं है, न रोकने का अधिकार है एक, और दूसरा आर्मी के किसी भी पनिशमेंट को यानी आर्मी के द्वारा दिए गए किसी पनिशमेंट में राज्यपाल के पास कोई अधिकार नहीं है, लेकिन राष्ट्रपति जी के पास अधिकार है। तो यही आर्मी का पनिशमेंट और कैपिटल पनिशमेंट जो होता है ना, वो राज्यपाल और राष्ट्रपति जी के बीच के आ, आ, क्या बोलते हैं, क्षमा करने की शक्तियों का अंतर है। इस बात को बड़ा मोटे मोटे शब्दों में आप समझ लीजिए। तो राज्यपाल के पास भी ये पावर है, लेकिन दो पावर नहीं है, जो दो पावर नहीं है वो मैंने आपको पहले बता दिया। तो ये क्षमा करने की शक्ति है आर्टिकल 72 किसके, राष्ट्रपति जी के।
राष्ट्रपति जी के कूटनीतिक शक्तियां यानी कि डिप्लोमेटिक पावर की बात करते हैं तो इनका डिप्लोमेटिक पावर क्या है? अंतर्राष्ट्रीय समझौते, संधियां राष्ट्रपति जी के नाम पे होता है और ये भारत के प्रतिनिधित्व करते हैं, राजदूतों और उच्चायुक्तों का नियुक्ति करते हैं। तो ये बड़ा सिंपल है कि अब चूंकि भारत का ये हेड है, भारत के पहले व्यक्ति है, भारत इनका है, ठीक है ना, तो जितने भी समझौते और अंतर्राष्ट्रीय बातें होंगी वो राष्ट्रपति जी के नाम पे ही होती हैं, उन्हीं के नाम पे होता है। जैसे पहले राजा रानी के केस में राजा रानी के बात काम बातों पे होता था, ठीक है। सैन्य शक्ति, मिलिट्री पावर, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे हैं, आसान क्वेश्चन हो गया है। वो ये क्वेश्चन है कि तीनों सेनाओं का जो प्रधान होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं। तीनों सेनाओं के जो प्रधान होते हैं वो कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं, सर्वोच्च सेनापति होते हैं, वायुसेना, थल सेना और जल सेना, ठीक है, तीनों सेनाओं के सुप्रीम कमांडर होते हैं। तो ये बात आप पहले से भी जानते होंगे, बड़ा एग्जाम का बड़ा आसान क्वेश्चन है, कई बार पूछा हुआ भी क्वेश्चन है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं राष्ट्रपति जी के शक्तियों में एक शक्ति है ordinance power, ordinance making power of president, यानी कि अध्यादेश की शक्ति, जो हिंदी में यहाँ पे लिख देता हूँ अध्यादेश जारी करने की शक्ति। हिंदी वाले बच्चे परेशान हो जाएंगे, कहेंगे कि हिंदी में नहीं लिखते हैं सर। अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ठीक है, लिख दिया। चलिए अब अध्यादेश को मैं थोड़ा अच्छे तरीके से समझाता हूं, बड़े ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है। और यही बात यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा, तो लिखा हुआ बाद में पढ़ेंगे, पहले मैं समझा लेता हूँ अच्छे से अध्यादेश को, ठीक है ना। चलिए देखिए, बड़े ध्यान से देखिएगा, अध्यादेश के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। होता क्या है, फिर से मैं बताऊं कुछ कुछ चीजें को। ये लोकसभा है और ये राज्यसभा है और ये हमारे प्रेसिडेंट है, ठीक है ना। चलिए, अगर कोई भी बिल ऐसा जरूरत हो गया कि इस नियम को, कोई नियम, बिल नहीं बात करते, नियम की बात करते हैं, कोई भी कानून हमारे देश में लागू होना है, इसकी जरूरत पड़ गई है, ठीक है, कि इस कानून को हमको देश में लागू करना है। और जानते हैं कि ये बात क्या तय कौन करेगा, तो मंत्रिपरिषद तय करते हैं, मिनिस्टर ऑफ काउंसिल तय करते हैं। सीधे सीधे बात करें एक शब्दों में, बहुत सारा घुमा फिरा के नहीं, तो प्रधानमंत्री तय करते हैं। तो प्रधानमंत्री तय किए कि भैया ये कानून जो है ना देश में लागू करना है, प्रधानमंत्री ने ये कह लिया। अब इसको लागू करना है, लागू तो करना है, लेकिन ये कानून पास नहीं हुआ है लोकसभा और राज्यसभा से, ठीक है। ये कानून लोकसभा और राज्यसभा से क्या नहीं हुआ है, पास नहीं हुआ है, और इसको लागू करना है, ऐसा प्रधानमंत्री जी मानते हैं या मिनिस्टर ऑफ काउंसिल मानते हैं। तो अब अब क्या करें, ठीक है, तो होगा ये कि अगर लोकसभा और राज्यसभा दोनों में से कोई सेशन में नहीं हो, या तो दोनों सेशन में नहीं हो या कोई एक सेशन में नहीं हो, ठीक है, कोई एक सेशन में नहीं हो, ये हो और ये नहीं हो, ठीक है, हालांकि मानते हैं इस बात को, तो उस हालात में मतलब कि नॉट इन सेशन, लिख देता हूं not in session, not in session, ठीक है, सेशन में नहीं हो और देश में कानून लागू करना है, तो प्रधानमंत्री प्रेसिडेंट के पास जाएंगे और बोलेंगे, मैं एक एक लैंग्वेज की तरह, कहानी की तरह समझा देता हूं और बाकी अध्यादेश आपको समझ में आ जाएगा। बोलेंगे जाकर के कि देखिए भैया देश में कानून लागू करना है, तो प्रेसिडेंट बोलेंगे अच्छा कानून लागू करना है तो ठीक है लाओ लागू करो, ठीक है लागू करो, क्योंकि उनको तो बात मानना है प्रेसिडेंट को, प्रधानमंत्री का और मिनिस्टर ऑफ काउंसिल का, तो ठीक है लागू करो, प्रधानमंत्री को बोलेंगे प्रेसिडेंट। तो प्रधानमंत्री बोलेंगे लेकिन एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? लोकसभा राज्यसभा से पास नहीं है वो बिल, ठीक है बिल पास नहीं है लेकिन देश में लागू करना है। तो राष्ट्रपति कहेंगे अरे ये तो गलती हो गया, तो बिना पास किए हुए कैसे होगा? तो प्रधानमंत्री बोलेंगे देखिए अभी सेशन में तो है नहीं लोकसभा राज्यसभा, और सेशन में जब आएंगे और तब बिल बने पास होगा और तब आपके पास जाएगा, तब कानून लागू होगा, तो लेट हो जाएगा, तो सेशन में अभी नहीं है तो अभी लागू करना है बिना सेशन में। प्रधानमंत्री बोल रहे हैं राष्ट्रपति से, तो राष्ट्रपति कहेंगे ये कैसे होगा? तो प्रधानमंत्री कहेंगे देखो ये आपके पास पावर है, क्या है? तो प्रधानमंत्री याद दिलाएंगे, जैसे कि हनुमान जी को याद दिलाया दिलाया गया था कि तुम में क्या पावर है, तो प्रधानमंत्री याद दिलाएंगे, किनको याद दिलाएंगे? राष्ट्रपति जी को, कि देखिए आपके पास एक आर्टिकल है, कौन सा आर्टिकल है? एक, एक दो तीन, एक दो तीन मतलब भागना नहीं, एक दो तीन, एक सौ तेईस आर्टिकल है। तो इसमें क्या है? राष्ट्रपति बोलेंगे, और राष्ट्रपति बड़ा आदमी है, नहीं याद रहता है उनको अपना पावर, है ना, बड़ा आदमी को बहुत सारा पावर होता है, नहीं भी याद रहता है। तो राष्ट्रपति बोलेंगे कि अच्छा इसमें क्या होता है? तो प्रधानमंत्री बोलेंगे इसमें होता यह है कि अगर कोई बिल लोकसभा या राज्यसभा से पास ना भी हो और देश को जरूरत है कि वो बिल को लागू करना है कानून के रूप में, तो आप सिग्नेचर कर दीजिएगा तो लागू हो जाएगा। तो राष्ट्रपति बोले अच्छा ऐसा है क्या, मतलब बिना पास किए हम सिग्नेचर कर देंगे तो लागू हो जाएगा? तो प्रधानमंत्री बोले हाँ लागू हो जाएगा। अच्छा तो ठीक है, लाओ सिग्नेचर कर देते हैं। तो मान के चलो कि ये बिल है, ये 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 बिल है, ठीक है, और राष्ट्रपति इस पर सिग्नेचर कर दिया, रामनाथ कोविंद, यहाँ पे लिख देता हूं मैं, मैं ही सिग्नेचर कर दिया, रामनाथ कोविंद लिख दिया। अब जैसे ही सिग्नेचर राष्ट्रपति किए, और ये आर्टिकल क्या है 123, तो जैसे ही राष्ट्रपति सिग्नेचर किए ये बिल जो है ना पूरे देश में लागू हो जाएगा। और कैसे लागू होगा? कानून के रूप में, कानून के रूप में लागू हो जाएगा, ठीक है, कानून के रूप में लागू हो गया। और जो लागू हो गया इसी को अध्यादेश कहते हैं, इसी को क्या बोलते हैं? अध्यादेश। तो ये बात प्रधानमंत्री बोलेंगे राष्ट्रपति को कि अभी जो आप साइन किए ना जिस कागज पे, उसको अध्यादेश बोलते हैं, क्योंकि आपने अध्यादेश आदेश जारी कर दिया है। तो क्या आदेश जारी कर दिया कि इस बिल के अंतर्गत लिखे गए एक एक जो लाइन है, चाहे जो भी बातें हैं, वो देश पे लागू हो जाएगा एज it is, क्योंकि राष्ट्रपति जी ने सिग्नेचर कर दिया। अब ये पावर किसके अंतर्गत है? आर्टिकल 123 के अंतर्गत। एग्जाम का क्वेश्चन पूछता है। तो अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो पीएम कहा प्रेसिडेंट से कि आप तो सिग्नेचर कर दिए, अब ये देश में लागू हो गया और इसको अध्यादेश कहते हैं। तो राष्ट्रपति बोलते हैं हाँ वो तो ठीक है, लेकिन तुम पास नहीं करवाया है, ये मेरे मन में खटका है, समझ गया ना। तो प्रधानमंत्री कहेंगे कि चिंता की बात नहीं है राष्ट्रपति जी, हम क्या करेंगे कि जब भी सेशन होगा तो हम उसमें पास करवा लेंगे। तो राष्ट्रपति जी बोले कि ठीक है, सेशन में पास करवा लेना, कब पास करवाएगा? तो प्रधानमंत्री जी बोले कि आप बताइए। तो राष्ट्रपति जी एक शर्त रख दिए, शर्त को समझिए और एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है ये शर्त। तो राष्ट्रपति जी शर्त क्या बोले कि जैसे ही सेशन में बैठेगा, मतलब कि जैसे ही सदन को चालू करोगे उसके सिक्स वीक के अंदर, यानी कि within within six week six week के अंदर तुम जो है ना उसको पास करवा लेना। और अगर सिक्स वीक के अंदर पास नहीं करवाएगा तो अध्यादेश समाप्त हो जाएगा। मतलब एक शर्त रख दिए राष्ट्रपति जी। राष्ट्रपति जी बड़े होशियार थे, अब चूंकि देश का राजा है होशियारी तो दिखाना पड़ेगा, तो उन्होंने प्रधानमंत्री को कहा कि ठीक है, तुम सेशन के में, तुम बोला ना कि सेशन में हम पास करवा लेंगे, तो सेशन में पास करवाने का हम तुमको समय देते हैं, जैसी सेशन शुरू हो सिक्स वीक के यानी छह सप्ताह के अंदर तुम पास करवा लेना। छह सप्ताह के अंदर तुम पास करवा लिया तो बिल तुम्हारा, और नहीं तो बिल समाप्त हो जाएगा, ये बात याद रखना। तो राष्ट्र प्रधानमंत्री बोलते हैं कि ठीक है ठीक है, मान गए हम हम आपकी बात को मानते हैं। तो अब प्रधानमंत्री चालाकी कर सकता है। अब देखिए यहाँ पे राष्ट्रपति जी का दिमाग फिर से काम किया, प्रधानमंत्री जी चालाकी कर सकते हैं। क्या चालाकी कर सकते हैं कि सेशन ही ना बुलाएं बहुत दिनों तक, कि चलो सेशन ही नहीं बुलाते हैं, हटाओ सेशन ही नहीं बुलाएंगे। हालांकि हमारे संविधान में इस बात का पूरा जिक्र है कि छः महीने के के अंतराल में आपको सेशन ले आना है, नहीं तो मतलब मान्य नहीं, छः महीने के अंदर अंतराल में सेशन लाना है। अब प्रधानमंत्री क्या कहेंगे, चलो कम से कम छः महीना तो अध्यादेश पे हम चलेंगे, प्रधानमंत्री के मन में ये होगा। तो राष्ट्रपति जी आ, सोचेंगे कि यार ये तो मतलब हो सकता है कि सेशन ना बुलाए तो क्या करे। तो राष्ट्रपति जी ने कहा कि देखो छह वीक के अंदर तो तुमको पास करा लेना है, लेकिन अध्यादेश जो है उसका मैक्सिमम पावर छह महीने ही होता है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे maximum power of ordinance in term of क्या बोलते हैं डेज और मंथ, तो सिक्स मंथ आंसर होगा। तो मैक्सिमम पावर कितने, सिक्स मंथ के लिए, मैक्सिमम डेज या मैक्सिमम टाइम, पावर नहीं टाइम, मैक्सिमम टाइम। तो मैक्सिमम टाइम कितने महीनों के लिए, सिक्स महीनों के लिए। तो दो बातें यहाँ पे समझ में आ रहा है, एक सिक्स वीक और एक सिक्स मंथ। तो सिक्स वीक का बात क्या है, तो सिक्स वीक की बात है कि अगर सेशन में आ गया हाउस, तो हाउस के सेशन में आने के छह हफ्ते के अंदर आप पास करा लीजिए बिल आपका, नहीं तो बिल समाप्त। और अगर हाउस सेशन में नहीं लेके आए हो तो छह महीने तक तो तुम इसको एंजॉय करोगे इस अध्यादेश को, लेकिन छह महीने के बाद ये ऑटोमेटिक समाप्त हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे राष्ट्रपति जी ने दो शर्तें लगा दी, और पहला वाला शर्त बड़ा इंपॉर्टेंट है। किस लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत के संविधान में ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि छह महीने के अंदर में सेशन ना लाया जाए, क्योंकि ये नियम है कि छह महीने के अंदर आपको सेशन नहीं आना है। तो पहले वाला ही एग्जीक्यूट होता है, दूसरा वाला एग्जीक्यूट नहीं होता है। अगर कभी ऐसा हुआ तो दूसरा वाला भी लिखा हुआ है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन दूसरा वाला ही कई बार बना है कि ऑर्डिनेंस पावर का मैक्सिमम जो डेज होता है वो कितना होता है, तो छः महीने होता है। ठीक है, समझ में आ गया। तो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बीच की कहानी आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से दोनों के बीच में कन्वर्सेशन हुआ, और ये कन्वर्सेशन पूरा अध्यादेश है।
समझ में आ रहा है ना? ये पूरा कन्वर्सेशन क्या है? अध्यादेश है। आर्टिकल क्या है? वन टू थ्री। अब इसी बात को हम यहाँ पे लिखे हुए तरीके से देखते हैं कि क्या हमने लिखा हुआ है। लिखा क्या है कि जब दोनों सदन सत्र में नहीं हो, या दोनों में से, जैसा कि मैंने आपको बताया वही लिखा हुआ है, या दोनों में से कोई एक सदन सत्र में नहीं हो तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं। अब अध्यादेश किसके कहने पे जारी करेगा? प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद पे, ठीक है। अध्यादेश उसी विषय पे जारी किया जा सकता है जिस पर संसद के पास कानून बनाने का अधिकार हो। अब ऐसा नहीं कि प्रधानमंत्री जो मन में आए वही अध्यादेश लेके चले जाए, ऐसा नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो आपके पास अधिकार है उसी पे आप अध्यादेश जारी कीजिए, उससे ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट क्या है? अगर अध्यादेश दोनों सदन द्वारा स्वीकृत हो जाए तो वह अधिनियम बन जाएगा, जैसा कि मैंने बताया कि पास करवा लो अधिनियम बन जाएगा। और अगर पारित नहीं हो, यानी कि अध्यादेश पारित नहीं हो, तो वो छह हफ्ता के अंदर समाप्त हो जाएगा। सिक्स वीक के अंदर पारित करा लो, नहीं तो क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। अध्यादेश का अधिकतम कितने होते हैं? तो छह महीने तक अध्यादेश जारी रह सकता है, उसके आगे नहीं रह सकता है। तो ये पॉइंट अध्यादेश के बारे में हम लोगों ने हमने आपको बताया, और हमेशा अध्यादेश हमारे देश में जारी होते रहते हैं। तो आर्टिकल वन टू थ्री एग्जाम का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जितना आसान है उतना ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पे कई बारी आया है, कई बारी आया है। और यहाँ पे ऑप्शन में 213 भी होते हैं, तो 213 राज्यपाल के अध्यादेश है और 123 राष्ट्रपति का अध्यादेश है। बस करना क्या है, दो को इधर निकाल दो, देखो मैं लिख देता हूं 123 और 213, ठीक है, दो को इधर निकाल दिए, एक को बीच में ले आए, तो ये गवर्नर हो गए और ये प्रेसिडेंट हो गए। तो इसलिए यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है आपसे, तो आप गलती नहीं करेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो ये अध्यादेश हो गया। अध्यादेश जारी करने की शक्ति के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया। अब चलिए, अब राष्ट्रपति जी के बारे में आगे बात करते हैं हम लोग। राष्ट्रपति पे महाभियोग, यहाँ पे देखिएगा हिंदी में है, इसका मतलब ये मत समझिएगा कि इंग्लिश में नहीं है, इंग्लिश में भी है। देखो यहाँ पे इंग्लिश में भी है, आपके जो नोट्स मिलेगा वो इंग्लिश में भी मिलेगा और आपके नोट्स जो मिलेगा वो हिंदी में भी मिलेगा, दोनों मिलेगा, दोनों एक ही जगह पे नहीं आ रहा था तो इसलिए मैंने इसको अलग-अलग किया है, तो इस बात को ध्यान में आप रखेंगे, ठीक है ना। चलिए अब अगला पॉइंट यहाँ पे मैं बताता हूँ कि क्या है। अध्यादेश भारत के राष्ट्रपति पे महाभियोग, अध्यादेश तो कर लिए, महाभियोग का आर्टिकल है 61 और ये वीवीआई है, कई बार ये एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है, बहुत इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 61 राष्ट्रपति पे महाभियोग। अब राष्ट्रपति में महाभियोग का मतलब क्या होता है? राष्ट्रपति में महाभियोग का मतलब इनको हटाया जाना, राष्ट्रपति को हटाया जाना, इनको आप हटाते हैं अपने पद से। कैसे हटाएंगे? तो महाभियोग के द्वारा। एक बात मैं आपको एडवांस में बता दूं कि भारत में आज तक किसी भी राष्ट्रपति पे महाभियोग नहीं लगाया गया है, यानी कि भारत में आज तक किसी भी राष्ट्रपति में महाभियोग क्या है, नहीं लगाया गया है। ये बात मैं आपको एडवांस में बताता हूं। चलिए ठीक है, राष्ट्रपति पे महाभियोग लगाने की बात अगर हो रही है तो मैं आपको बता दूं कि कैसे महाभियोग लगेगा, ये सारा कहानी हम आपको लिखे हुए भी है और आपको समझा देते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए सबसे पहले आधार क्या होगा, तो आधार होगा कि उन्होंने संविधान का उल्लंघन किया है, ये आधार होगा। आधार क्या होना चाहिए? संविधान का उल्लंघन, ठीक है, एक।
दूसरा पॉइंट ये है कि अब आ, जो महाभियोग लगेगा उसके लिए जो आप पूरा का पूरा आ, क्या बोलते हैं, चिट्ठी बनाएंगे, जिसको आप कह सकते हैं कि पूरा एक लेटर बनाएंगे कि भैया हम महाभियोग लगा रहे हैं, तो उस पर सदन का एक चौथाई सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर होना चाहिए, एक चौथाई सदस्यों द्वारा। कुछ लोग समझते हैं ना कि 50 मेंबर लोकसभा का और 100 मेंबर राष्ट्र, सॉरी 50 मेंबर राज्यसभा का, 100 मेंबर लोकसभा का, तो ये बेटा आ, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और न्यायाधीश के लिए होता है, या हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायाधीश के लिए होता है, राष्ट्रपति के लिए नहीं। राष्ट्रपति के लिए वन फोर्थ होता है, समझ गए ना। तो गड़बड़ाना नहीं, तुम लोग बेवकूफ़ मत बनना, ठीक है ना, बात को ध्यान में रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट और राष्ट्रपति में अंतर होता है। तो राष्ट्रपति के लिए कितने लोगों की जरूरत है, वन फोर्थ लोगों की जरूरत है। हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होना, पीछे से वीडियोज ले जाकर के स्लाइड को क्रॉस करके और आप लिख सकते हैं। चौदह दिन पूर्व नोटिस देकर के राष्ट्रपति को चौदह दिन पूर्व नोटिस दिया जाना चाहिए, यानी कि आप हटाने से चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को सूचित कर देंगे, तभी ये महाभियोग की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। उसके बाद पहले हाउस में दो तिहाई से, फिर दूसरे हाउस में भी क्या दो तिहाई से, यहाँ पे लिखा हुआ दूसरे हाउस में भी दो तिहाई से, अगर दोनों हाउस में दो तिहाई से पास हो गया तो राष्ट्रपति जी को अपना पद खाली करना होगा, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा समझाते हैं अच्छे तरीके से। ये सारी बातें लिखी हुई है हिंदी में, ठीक है, लिखा हुआ है हिंदी में, मैं हट जाता हूं और आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये सारी बातें लिखी हुई है इंग्लिश में, मैं हट गया हूं, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और आप मुझे समझाने दीजिए जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो, यानी कि मुझे महाभियोग समझाना है आर्टिकल 61। लिखा हुआ तो आदमी पढ़ सकता है, लिखे हुए पढ़ने से मतलब नहीं है। देखिए क्या है, है क्या महाभियोग कि सबसे पहले कि महाभियोग क्यों लगाओगे, यानी कि उसका कुछ आधार तो होना चाहिए। तो आपके संविधान ने कहा है कि आधार है कि आपने संविधान का उल्लंघन किया है, यानी कि आपने संविधान को नहीं माना है, ठीक है, संविधान के किसी प्रक्रिया का उल्लंघन किया है, उल्लंघन, संविधान का उल्लंघन किया है, ठीक है। मैं लिख देता हूं उल्लंघन किसका, संविधान का। बेटा हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है तो आपको यहाँ लिखने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ यहाँ समझना है। संविधान का उल्लंघन किया है, ये आपका आधार बनेगा राष्ट्रपति जी को हटाने का, ठीक है। चलिए मान गए। तो अब क्या करोगे, तो अब एक चिट्ठी बनाएंगे, यानी कि एक पूरा का पूरा जो रिजोल्यूशन जिसको बोलते हैं इंग्लिश में अच्छे शब्दों में, पूरा पूरा एक प्रस्ताव बनाएंगे, रिजोल्यूशन बनाएंगे। चलो ये प्रस्ताव बन गया, रिजोल्यूशन बन गया। यहाँ पे ये रिजोल्यूशन लिख दिया कि भाई ये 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 कारण है, अब हम राष्ट्रपति को हटाएंगे। तो इस रिजोल्यूशन पर आपको पहले जिस भी सदन में लेके जाएंगे उस सदन में सबसे पहले तो बता देते हैं कि चौदह दिन पहले राष्ट्रपति को बता दीजिए कि हम आपके खिलाफ महाभियोग ला रहे हैं, यानी कि fourteen days before बिफोर, ठीक है, क्या इन्फॉर्म टू प्रेसिडेंट, लिखा हुआ सब है, मुझे लिखने की जरूरत नहीं, मैं समझा रहा हूं। तो चौदह दिन पहले आप राष्ट्रपति जी को बता दीजिए कि मैं आपको हटाने वाला हूं, महाभियोग आप पे लगाने वाला है। अगर देखो एक एक प्रक्रिया में कोई भी प्रक्रिया अगर कम रह गया तो वो वहीं पे समाप्त हो जाएगा, यानी चौदह दिन पहले से तेरह हो गया तो वो समाप्त हो गया, चौदह तो आपको देना है, उससे ज्यादा दे दीजिए वो अलग बात है, ठीक है। अगला क्या है कि जो रिजोल्यूशन बनाए हो, जो चिट्ठी बनाए हो, जो प्रस्ताव बनाए हो, उसको वन फोर्थ जिस सदन में लेके जा रहे हो सदन का वन फोर्थ मेंबर से प्रायर परमिशन ले लेना है, यानी कि पहले से सहमति ले लेना है ना, प्रायर परमिशन, पहले से क्या लेना है, सहमति लेना है कि वन फोर्थ मेंबर हमारे साथ है सदन का, क्या साथ है कि राष्ट्रपति को हटाना है, इस बात को लेकर के साथ है वन फोर्थ, तो वन फोर्थ एक हो गया, जो जो घेर रहा हूं वो क्वेश्चन एग्जाम का बन जाएगा, ठीक है। वन फोर्थ हो गया एक, चलिए। और पचास और सौ वाली जो बात है वो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए है और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए है, ध्यान रखिएगा। हो गया ये बात। अब क्या है, ये सारी बातें हो गई। अब आगे प्रक्रिया होगी कि एक सदन में मान के चलो कि लोकसभा में गया बिल कि भैया हमको जो है ना अब राष्ट्रपति को हटाना है, तो जब लोकसभा में बिल गया तो वहां पे दो तिहाई बहुमत से वो बिल को पारित हो जाना है, two third majority, two third majority, two third majority से अगर वो बिल पारित हो गया, सॉरी सॉरी ठीक है, टू थर्ड मेजोरिटी से अगर लोकसभा में, लोकसभा एल, लोकसभा में पारित हो गया तो वो बिल कहाँ चला जाएगा, राज्यसभा में, ठीक है। तो अब चलते हैं राज्यसभा। अच्छा, यहाँ पे लोकसभा की जगह राज्यसभा कर सकते हैं और यहाँ पे राज्यसभा की लोकसभा, मतलब कोई एक सदन पहले ले सकते हैं, इसमें कोई बाध्यता नहीं है कि पहले लोकसभा में ही जाएगा, ये कोई बाध्यता नहीं है। फिर जब दूसरे सदन में बिल जाएगा तो वहां पे कहेगा कि नहीं, हम इसका छानबीन पहले करेंगे। तो छानबीन करने के लिए कमेटी बैठेगी, कमेटी, एक कमेटी बैठेगी और उस कमेटी में जो न्यायिक प्रक्रिया को जानने वाले लोग हैं, ज्यूरिस्ट होगा, यानी कि जाना माना एक कानून वेत्ता होगा, हिंदी में बोलते हैं ज्यूरिस्ट, इंग्लिश में बोलते हैं ज्यूरिस्ट, हिंदी में बोलते हैं कानून वेत्ता। तो कानून वेत्ता होगा, लॉ का जानने वाला होगा। फिर उसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट के कुछ सदस्य सुप्रीम कोर्ट के मेंबर होंगे, सीजीआई हो सकते हैं। तो इस तरीके से एक कमेटी बनाई जाएगी। मैं उतना डिटेल में नहीं जाता हूँ, मैं एग्जाम के क्वेश्चन तक चलता हूँ। तो कमेटी बनाई जाएगी। अब यहाँ पे एग्जाम का क्वेश्चन ये होता है कि कमेटी के सामने में उपस्थित होने के लिए राष्ट्रपति उपस्थित होंगे, उनको कहा जाएगा कि आप कमेटी के सामने उपस्थित हो। तो राष्ट्रपति कमेटी के सामने उपस्थित खुद हो जाए, यानी कि पर्सनली आ जाए, या उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव, मतलब जिसको उन्होंने या कोई वकील कर लिया हो, कोई भी किया हो कि भैया कमेटी के सामने जाना है, तो कोई रिप्रेजेंटेटिव चले जाए, दोनों में से कोई चला जाए, तो कमेटी के सामने क्या हो जाएगा, उपस्थित हो जाएंगे वो, ठीक है। कमेटी निर्णय लेगा। अगर कमेटी निर्णय लिया कि नहीं, इनके ऊपर लगाया गया आरोप जो यहाँ पर उल्लंघन जैसे शब्द है ये गलत है, तो ये बिल यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा, यानी कि ये प्रस्तावना क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, प्रस्ताव सॉरी टर्मिनेट हो जाएगा। लेकिन अगर कमेटी भी कह दे कि नहीं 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 ये सही है, तो फिर वो राज्यसभा में चला जाएगा। और राज्यसभा में भी अगर वो दो तिहाई से पास हो जाए, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अगर राज्यसभा में दो तिहाई से पास हो जाए तो फिर राष्ट्रपति को अपना पद छोड़ना होगा। लेकिन अगर यहाँ दो तिहाई से पास ना हो तो भी राष्ट्रपति अपना पद नहीं छोड़ेगा। अगर कमेटी बोले कि नहीं नहीं ये उल्लंघन सही नहीं है तो भी राष्ट्रपति अपना पद नहीं छोड़ेंगे। अगर लोकसभा में दो तिहाई बहुमत से कम हो तो भी अपना पद नहीं छोड़ेंगे। अगर चौदह दिन से वन फोर्थ मेंबर ना मिले तो भी उनका ये प्रस्ताव समाप्त हो जाएगा। अगर फोर्टीन डेज वाली बात ना हो तो भी प्रस्ताव समाप्त हो जाएगा। मतलब कि राष्ट्रपति को आपको हटाना है तो आपको हर बात पे बड़े फूंक फूंक के कदम रखना होगा और हर मेजोरिटी को आपको पूरा करना होगा, तभी राष्ट्रपति को आपके पद से हटाया जा सकता है। तो मैंने क्या कहा कि राष्ट्रपति को हटाने के लिए आर्टिकल 61 है। सबसे पहले उनको उल्लंघन मतलब ये बताना होगा कि आपने संविधान का उल्लंघन किया और 14 दिन पहले बता देना है कि आपके लिए हम महाभियोग ला रहे हैं। जिस हाउस में लाएँगे यानी सदन का वन फोर्थ मेंबर आपके साथ प्रायर परमिशन में यानी कि सहमति में होना चाहिए। फिर जिस हाउस में पहले लाएँगे उस हाउस का टू थर्ड मेजोरिटी से वो पास होना चाहिए। दूसरा हाउस में वहां पे कमेटी बैठेगी, कमेटी ये तय करेगी कि ये गलत है या सही है। अगर कमेटी सही कह दिया तो दूसरे हाउस में भी जाएगा, दूसरे हाउस फिर दो तिहाई बहुमत से पास करेगा और तब जाकर के राष्ट्रपति जो है ना अपने पद से हटेंगे। अब आपको मैं बता दूं कि राष्ट्र आज तक किसी राष्ट्रपति पे ये महाभियोग नहीं लगाया गया, जो बात हमने आपको पहले बताया, ठीक है। और ये सारी बात यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है और यही सारी बातें यहाँ पे हिंदी में भी लिखा हुआ है, जो बात यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं वो, ठीक है। चलिए, तो <clears throat> यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये सारी बातें हैं। अब यहाँ पे एक बात क्या है कि विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य महाभियोग में भाग नहीं लेते हैं। यानी कि अगर राष्ट्रपति को चुनाव में, मतलब राष्ट्रपति को अगर चुनाव करना है तो विधानसभा के सदस्य यानी निर्वाचित सदस्य चुनाव में वोट करेंगे, लेकिन जब राष्ट्रपति को हटाने की बात है तो वहां पे विधानसभा का कोई रोल नहीं है। तो हो सकता है एग्जाम में आपको अलग तरीके से उल्टा पुल्टा करके क्वेश्चन बना दे, जैसा भी क्वेश्चन बनाए आपको सॉल्व कर लेना है। क्या राष्ट्रपति को हटाने में या उनके महाभियोग के प्रक्रिया में विधानसभा के सदस्य भाग लेते हैं? नहीं। विधान परिषद के सदस्य भाग लेते हैं? नहीं। विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं? नहीं। विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं? नहीं। मतलब विधानसभा विधान परिषद आ जाए नहीं हो जाएगा। लेकिन क्या राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रक्रिया में राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं? हाँ। लोकसभा के सदस्य भाग लेते हैं? हाँ। क्या राज्यसभा लोकसभा के मनोनीत सदस्य भी भाग लेते हैं? हाँ। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा लोकसभा के मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं, लेकिन जब राष्ट्रपति को हटाने की बात होती है तो राज्यसभा लोकसभा के मनोनीत सदस्य उसमें भाग ले सकते हैं, लेते हैं। यहाँ पे लिखा है कि सदन में किसी भी सदन मनोनीत सदस्य महाभियोग में भाग ले सकते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। और बाकी प्रक्रिया यहाँ पे लिखा हुआ है, बाकी मैंने लिख दिया है, नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, आप हमारे साथ समझ गए होंगे अच्छे तरीके से। अब अगला पॉइंट यहाँ पर यह है कि राष्ट्रपति को किन किन प्रक्रिया से आप हटा सकते हैं, मतलब राष्ट्रपति का पोस्ट कैसे खाली हो जाएगा। तो अगर राष्ट्रपति का पोस्ट वो इस्तीफा दे दिए, तो खाली हो जाएगा। उनका कार्यकाल समाप्त हो जाए यानी पांच वर्ष वाला तो खाली हो जाएगा। महाभियोग लगा दिए तो खाली हो जाएगा। मृत्यु हो गया तो खाली हो जाएगा। तो अब इस खाली होने पे क्या होगा तो वो जरा देखते हैं और एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो वो खाली होने पे क्या होगा वो मैं आपको बताता हूं। अगर इनका टेन्योर एक्सपायर हो गया तो टेन्योर के एक्सपायर होने के सिक्स मंथ बिफोर यानी before six before expiry of tenure, ठीक है, बिफोर कितना before, six month before, six month before, six month before expiry of tenure new president should be elected, new president elected. चलिए, मतलब ये है कि आ, मैं इसको अच्छे तरीके से लिख दूं, मैंने अच्छे से नहीं लिखा है, सॉरी, ठीक है। मतलब पहला केस क्या है, एक एक केस करके बात करता हूं, जो मैं, मैंने काटा उसको छोड़ दिया, एक एक केस के एक्सपायरी के बाद क्या होगा, एक्सपायरी हो जाएगा तो क्या होगा, तो न्यू प्रेसिडेंट, नया राष्ट्रपति, new president should be elected, should be elect, elect, E L E C T, elect before, before expiry, before expiry of tenure, ठीक है, six month months before expiry of tenure. मतलब मैंने क्या लिखा कि टेन्योर के यानी कि कार्यकाल के समाप्त होने से छह महीने पहले नया राष्ट्रपति आपको चुन लेना है, पहला पॉइंट। अगर रेजि, रजिस्ट्रेशन, रेजिग्नेशन, सॉरी, रेजिग्नेशन से अगर समाप्त हो यानी कि इस्तीफा दे दिए, इस्तीफा दे दिए तो राष्ट्रपति की जगह वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बन जाएंगे, vice president, vice president act as president, vice president act as president अगर वो इस्तीफा देते हैं। अगर इंपीचमेंट लगता है तो भी vice president act as president. अगर उनकी डेथ होती है यानी उनकी मृत्यु हो जाए तो भी vice president act as president. यानी कि इस्तीफे के बाद महाभियोग और मृत्यु से तीनों ही केस में उपराष्ट्रपति जो है ना, उपराष्ट्रपति जो है ना वो भारत के राष्ट्रपति के रूप में क्या करेंगे, एक्ट करेंगे, काम करेंगे, उपराष्ट्रपति काम करेंगे भारत के राष्ट्रपति के रूप में इन तीन केस में। अब यहाँ पे एक और बात आती है, अगर उपराष्ट्रपति भी ना रहे, जैसा कि एक बार बन चुका है हमारे यहाँ, अगर उपराष्ट्रपति भी ना रहे तो, तो उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होंगे उसके, उनके जगह पे, यानी कि उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सी जे आई यहाँ पे लिख दिया, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अगर ये भी ना रहे किसी केस में, ऐसा हुआ नहीं है, लेकिन अगर ये भी ना रहे किसी केस में तो सीनियर कोई भी जो सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ, यहाँ पे लिख देता हूं जजेस जजेज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। कौन सा जज? सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी कि कोई भी सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठतम जज जो है ना राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया कि अगर राष्ट्रपति का पद वैकेंट हो जाता है, अगर राष्ट्रपति की वैकेंसी हो जाती है, तो उस हालात में क्या होंगे? तो उस हालात में अगर राष्ट्रपति का टेन्योर पूरा हो गया तो उस टेन्योर के पूरा होने से छह महीने पहले नया राष्ट्रपति चुन लीजिए। दूसरा मैंने क्या कहा कि रेजिग्नेशन यानी कि इस्तीफा दे दिए तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बन जाएंगे। अगर उनका इंपीचमेंट हो गया, महाभियोग लग गया, तो भी उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बन जाएंगे। अगर उनकी मृत्यु हो गया तो भी उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति बन जाएंगे। लेकिन अगर उपराष्ट्रपति उपलब्ध नहीं हो तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में काम करेंगे और जितनी भी सैलरी है, जो भी बातें हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का राष्ट्रपति के रूप में मिलेगा, ठीक है। और अगर सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश भी ना रहे तो कोई अदर जजेज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होगा। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, उप राष्ट्रपति का अगर पद खाली होगा तो यहाँ पे कंडीशंस मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दिया है। अब देखते हैं कि भारत के राष्ट्रपति जी के बारे में कुछ कुछ बातें हैं यहाँ पे जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो भारत के राष्ट्रपति देखेंगे, पहले कुछ बातें लिख लेते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो दो बार राष्ट्रपति बने, पहला पॉइंट। जाकिर हुसैन पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनकी मृत्यु कार्यकाल में हुआ और पहले ऐसे मुस्लिम राष्ट्रपति भी है जिनकी मृत्यु कार्यकाल में हुआ। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि जाकिर हुसैन पहले ऐसे राष्ट्रपति है जिनकी मृत्यु कार्यकाल के दौरान हुआ था, ठीक है। और जस्टिस हिदायतुल्ला जो सुप्रीम कोर्ट के जज थे, वो पहले ऐसे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे जो राष्ट्रपति के रूप में काम किया, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया, ये बात हमने लिखा। अब अगला पॉइंट ये है कि अगर डॉक्टर जाकिर हुसैन पहले ऐसे राष्ट्रपति थे जिनकी राष्ट्रपति के रूप में मृत्यु हुई, तो दूसरे भी कोई होंगे, तो दूसरे थे फखरुद्दीन अली अहमद। तो दूसरे फखरुद्दीन अली अहमद थे जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हुई थी। ये वही फखरुद्दीन अली अहमद है जिनके समय में भारत में इमरजेंसी लागू हुआ था, यानी कि भारत में इमरजेंसी लागू हुआ था, इस बात को समझ लीजिएगा। अब हम ये दो तीन बातें मैंने बताया जाकिर हुसैन साहब के बारे में, फखरुद्दीन अली अहमद के समय में इमरजेंसी के समय कौन थे, तो फखरुद्दीन अली अहमद थे। जस्टिस हिदायतुल्ला पहले ऐसे थे जो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में काम किया, चीफ जस्टिस थे पहले ऐसे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में तो बहुत सारी बातें हम करते हुए आए हैं। अब यहाँ पे राष्ट्रपति जी के पूरा का पूरा लिस्ट है जिसको देखिएगा, पहले राष्ट्रपति और श्री रामनाथ कोविंद तक के जो भी राष्ट्रपति हैं, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, ये दो बारी राष्ट्रपति बने हैं जैसा कि आप जानते हैं। उसके बाद राधा कृष्णन है, जाकिर हुसैन है, ये पहले मुस्लिम राष्ट्रपति भी हैं, पहले डेथ हुए राष्ट्रपति भी हैं, पहले मुस्लिम डेथ हुए भी राष्ट्रपति हैं, और फखरुद्दीन अली अहमद ये भी डेथ हुए जानते हैं। तो बीबी गिरी है, फखरुद्दीन अली अहमद है, नीलम संजीव रेड्डी है, ज्ञानी जैल सिंह है, वेंकट रमन है, शंकर दयाल शर्मा है, और के आर नारायणन है, एपीजे अब्दुल कलाम है, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है, प्रणब मुखर्जी जी है और रामनाथ कोविंद जी हैं। तो ये सारे हमारे देश के राष्ट्रपति के लिस्ट हैं और इस लिस्ट में आप देखिएगा जाकिर हुसैन साहब पे मैंने इसलिए गोला लगाया है क्योंकि ये पहले ऐसे राष्ट्रपति थे, मुस्लिम राष्ट्रपति भी थे और जिनकी मृत्यु हुई थी उनके टेन्योर में, उनके कार्यकाल के दौरान। अच्छा, यहाँ पर देखिए कहानी क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं और फिर मैं क्लास को रोकूं। तो कहानी यह है कि आ, आ, जाकिर हुसैन साहब की मृत्यु हो जाती है और जाकिर हुसैन साहब की मृत्यु जब होती है तो उस समय उपराष्ट्रपति थे बीबी गिरी, ठीक है। तो बीबी गिरी उपराष्ट्रपति थे, तो कहने का मतलब बीबी गिरी को राष्ट्रपति बन जाना चाहिए, लेकिन इलेक्शन का समय हो गया था और बीबी गिरी को राष्ट्रपति के इलेक्शन लड़ना था, तो उन्होंने उपराष्ट्रपति का पद छोड़ दिया, तो उपराष्ट्रपति का पद भी खाली हो गया और राष्ट्रपति में तो उनकी डेथ हो ही गई थी। तो अब क्या किया जाए, तो जैसा कि हमारे पास प्रावधान है कि हम सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को क्या बना देंगे, कार्यवाहक राष्ट्रपति। तो हिदायतुल्लाह साहब को हमने क्या किया, जो कि उस समय सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे, हमने कार्यवाहक राष्ट्रपति बना दिया। तो ये जो पूरी कहानी है कुछ इस तरीके से है। फिर हिदायतुल्लाह साहब कार्यवाहक राष्ट्रपति से वापस हुए तो बीबी गिरी चूंकि चुन गए थे राष्ट्रपति के रूप में, वो राष्ट्रपति बन गए। बीबी गिरी के बाद फिर यहाँ पे पूरी कहानी आपके सामने में है। तो हमने राष्ट्रपति के बारे में बात किया, राष्ट्रपति के आ, क्या बोलते हैं, पूरी की पूरी प्रणाली आपने देखा। उसके बाद ये बातें हम लोग बाद में कर लेंगे। राष्ट्रपति की पूरी पूरी प्रणाली देखा आपने, उनके पावर के बारे में बात कर लिया, हमने राष्ट्रपति के बारे में बात किया कि पर्सनली राष्ट्रपति कौन कौन से, कब है, कैसे हैं, सब बात किया। माने राष्ट्रपति को कंप्लीटली हमने यहाँ पे देखा है। और अगर राष्ट्रपति को हमने यहाँ पे कंप्लीटली लिखा है तो एग्जाम का क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए, अगर क्वेश्चन सॉल्व ना हो तो आप कमेंट कीजिए। पहले क्वेश्चन की सॉल्व कीजिएगा, मतलब देखिए क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका होता है, जो भी टॉपिक पढ़ाया जाए उस टॉपिक का क्वेश्चन उठा लो पढ़ करके और उसको सॉल्व कर जाओ, ये तरीका होता है। इससे आपको याद होगा, मतलब रट्टा मारने से याद नहीं होता है, इस बात को आप समझ लीजिए। मैं कुछ कुछ बातें आपको बताते हुए चलूँगा तो इससे याद होगा एग्जाम का क्वेश्चन, और क्वेश्चन नहीं बनेगा तो फिर आप कमेंट करेंगे और उसका हम जवाब देंगे और ज़रूर देंगे, ठीक है। तो कमेंट करना जरूर, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। तो आज के इस पूरे लेक्चर को हम यहीं पे रोकते हैं। Thank you, thank you very much.